आज मैं आपसे संबाद करूँगा भारत देश की उन भूलों के बारे में जिनके करने पर हमने बहुत कुछ खोया अपने देश का एक किसी कवी ने कहा है लहमों में खता की थी सदियों में सजा पाई मनि भूल कोई होती है वो किसी छण विशेश पर होती है लेकिन उसकी सजा पूरे के पूरी सब्विता पूरी संस्कृति और पूरे समाज को सदियों तक भुगतनी पड़ती है सेक्डों सालों तक वो सजा हम भुगतते रहते हैं छोटी सी एक भूल किसी छड़ में हमसे हो जाती है तो भारत देश के इतिहास में आजादी के पिछले 63 वर्षों में क्या-क्या ऐसी बड़ी भूले हुई है जिनकी सजा हमारा पूरा समाज और देश अभी तक पा रहा है और आजादी के पहले हमसे ऐसी क्या भूले हुई है जिनकी सजा अभी तक हमारे देश और समाज को मिल रही है ये दो हिस्सों में मेरे व्याख्यान को विभाजित करूँगा व्याख्यान का प्रथम भाग होगा आजादी के बाद हमसे जो भूले हुई पिछले 63 वर्षों में और व्याख्यान का दूसरा और अंतिम हिस्सा होगा आजादी के पूर्व हमसे जो भूले हुई मैंने इसमें जो कालखंड लिया है जो समय लिया है वो आज से लेकर लगबग पिछले ढ़ाई सो वर्षों तक का है तटस्त रूप से निश्पक्ष रूप से हम सब उन भूलों के बारे में गंभीरता से चिंतन करें और आने वाले समय में भारत स्वाबिमान के अभियान में जब हम लगें और एक संगठन के रूप में हम काम करें तो इस बात का हम हमेशा ध्यान रखें कि जो भूलें हमारे पूरवजों ने कर दी पुर्खों ने कर दी वो भूलें हमें हमारे संगठन में नहीं दोरानी है क्योंकि भूलों को दोराया नहीं जाता भूलों को जो दोराते हैं वो अपना इतिहास नहीं बना सकते उनका कोई भविश्य नहीं हो सकता वो बरतमान में ही दफन हो जाते है दुनिया में सबसे अच्छी सब्विताएं वो मानी जाती है जो अपनी भूलों का सुधार करती चली जाती है और दुनिया में वही सब्विताएं जीवन्त मानी जाती है जो अपनी भूलों का सुधार समय के अनुसार करती रहती है तो भारत की सब्विता के बारे में हम मानते हैं कि ये बहुत पुरानी सब्विता है और शायद इस समय दुनिया में सबसे पुरानी जीवित सब्विता है भारत के बाद की बहुत सारी सब्विता आई और चली गई लेकिन भारतिय सब्विता अभी तक जीवित है पूरी दुनिया में तो शायद इसलिए कि समय के साम हमने भूलों का परिशकार करना सीखा है तो भविश्य में भी हम इन भूलों का परिशकार अपने जीवन में और समाज में कर पाएंगे इस द्रश्टी से थोड़ी सी बाते में रख पाऊंगा क्योंकि भूलें तो बहुत हैं लेकिन जिन भूलों ने हमारा पूरा इतिहास बदल दिया हमारा भूगोल बदल दिया हमारी सब्विता हमारी संस्कृती को पूरे गहरे तक मत डाला जिन भूलों ने हमारी अर्थ व्यवस्था को पूरी तरह से चौपट कर दिया जिन भूलों के कारण देश के टुकड़े हो गए ऐसी कुछ गंबीर भूलों की तरफ आपका ध्याना करशित करूंगा आजादी के पिछले 63 वर्षों में सबसे बड़ी और सबसे पहली भूल जो हमसे हुई वो यह कि जब हम 15 अगस 1947 को आजाद हुए तो उससे एक दिन पहले हमने भारत का बटवारा सुईकार कर लिया यह हमारी बहुत बड़ी राजनेत एक भूल थी जो आज सारी दुनिया के विशेशग्यों के द्वारा कही जा रही है कि भारत ने अगर अपना बटवारा सुईकार नहीं किया होता तो आज का भारत दुनिया में कुछ और होता लेकिन 14 अगस 1947 को हमने भारत से अलग एक पाकिस्तान देश बनना मनजूर करा लिया या हमने सुईकार कर लिया कि पाकिस्तान नाम का एक देश इस देश की जमीन पर बन जाएगा ये हमारी बहुत बड़ी भूल साबित हुई है पिछले 63 वर्शों में आपके मन में सवाल आया कि ये भूल किस्से हुई हमारे देश के लोगों ने पाकिस्तान को सुईकार किया या हमारे देश के नेताओं ने पाकिस्तान बनवा दिया लोगों की बात अगर मैं करूँ आपसे तो 1937 से भारत में एक राजनेतिक पार्टी बनी मुहमद अली जिन्ना उसके अध्यक्ष हुआ करते थे और उस राजनेतिक पार्टी ने भारत देश में पाकिस्तान की मांग करना शुरू किया लेकिन आपको सुनकर ये हैरानी होगी कि मुहमद अली जिन्ना अपनी पार्टी की तरफ से जो मांग कर रहे थे कि हमें पाकिस्तान नाम का अलग देश चाहिए धर्म के आधार पर संप्रदाई के आधार पर हमें एक अलग देश चाहिए मुस्लिम संप्रदाई को एक अलग देश चाहिए या मुस्लिम सब्विता को एक अलग देश चाहिए इस मांग को भारत के मुसल्मानों ने कभी भी समर्थन नहीं दिया भारत के मुसल्मानों की इस बात के लिए तारीफ करनी पड़ेगी कि जिन्ना के दौरा की गई इस मांग को भारत के मुसल्मानों ने कभी भी समर्थन नहीं दिया भारत के मुसल्मानों ने कभी भी पाकिस्तान की मांग को मन्जूर नहीं किया तो आप बोलेंगे फिर जिन्ना कैसे सफल हो गया और जिन्ना की राजने तेक पार्टी कैसे सफल हो गई पाकिस्तान बनवाने में भारत के मुसल्मानों ने जिन्ना का समर्थन नहीं किया मैं आपको बहुत विनम्रता पूर्वक एक दो ऐसी घटना है सुनाना चाहता हूं कि भारत के मुसल्मानों का जिन्ना के प्रती कैसा रवया था कई बार जिन्ना मुसल्मानों के बीच में व्याख्यान देने जाता था और मुसल्मानों को इस बात के लिए उकसाता था कि तुमको अलग पाकिस्तान लेना चाहिए तुमको अलग देश बनाना चाहिए सब तरह का विश्व वो लोगों के मन में भरता था तो कई सभाओं में जिन्ना का स्वागत जूतों की महला के साथ होता था लोग गुसे में आते थे एक सभा में तो उसको लाहूर की एक सभा थी जिसके बहुत सारे दस्तावेज उपलब्द है जिन्ना को जूतों की महला डाल दी लोगों ने गले में और कहा भाग जाओ यहां से हमें पाकिस्तान नहीं चाहिए हमें तो इसी भारत में रहना है हमें अलग देश नहीं चाहिए क्योंकि अलग देश होकर हमारा अस्तित तो खत्रे में पड़ जाएगा जो मुस्लिम दूसरे नेता हुआ करते थे वो ये कहा करते थे कि अगर अलग पाकिस्तान बना तो एक तरफ तो भारत है ही हमेशा और दूसरी तरफ चीन बैठा इतना ताकतवर देश कभी भी पाकिस्तान को खतम करा देगा इसलिए जो जिम्मेदार और समझदार मुस्लिम नेता थे इस देश में जैसे मौलाना अबुलकलाम आजाद थे और इनके बहुत सारे सहयोगी मुस्लिम नेता थे बदरुदीन तयव जी करके एक बहुत बड़े मुस्लिम नेता थे फिरोशा करके एक बड़े मुस्लिम नेता हुए इस देश में ऐसे बहुत समझदार मुस्लिम नेता कहा करते थे कि पाकिस्तान अगर बना तो ना सुखी होगा ना समरुद्ध शाली होगा ना संपत्ति शाली होगा उल्टा हमेशा दो देशों के बीच में फसा रहेगा और चक्की में घुनकी तरह से पिस्ता रहेगा एक तरफ चीन बैठा है दूसरी तरफ भारत तो है ही इसलिए जादा समझदार मुस्लिम नेता मानते नहीं थे जिन्ना की बात को फिर आप बोलेंगे फिर जिन्ना ऐसे आगे कैसे बढ़ गया वास्तविक्ता ये थी कि जिन्ना की ये जो मांग थी पाकिस्तान बनना चाहिए इसको अंग्रेजों का भरपूर समर्थन था और वास्तविक्ता जो मैं कहना चाहता हूँ आपसे जो एतिहासिक दस्तावेज हैं वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान जिन्ना को नहीं चाहिए था पाकिस्तान अंग्रेजों को चाहिए था अंग्रेजों की ये कुटिल नीती थी उनकी ये कूट नीती थी या उनकी ये दुर नीती थी कि वो भारत को तोड़ कर यहां से छोड़ कर जाए अंग्रेजों का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे पिछले 500 वर्शों का दुनिया के लगबग 71 देशूं को उन्हों ने गुलाम बनाया पिछले 500 वर्शों में रस्ट्रेलिया उनका गुलाम हुआ सिंगापुर उनका गुलाम हुआ, हौंग कोंग, ताइवАन को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया भारत के पड़ोसी बहुत सारे देश इंडोनेशिया मलेशिया अंग्रेजों की गुलामी में गए चीन भी गुलाम रहा काफी दिनों तक अंग्रेजों का जापान को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया दुनिया के ऐसे 71 देशों में अमेरिका कनाडा भी अंग्रेजों के गुलाम रहे हैं ऐसे 71 देशों में जहां जहां अंग्रेजों ने अपना सामराज इस्थापित किया था उन सभी देशों को छोड़ने से पहले अंग्रेजों ने उनका बटवारा किया था अफरीका का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे तो अफरीका में अंग्रेजों ने साड़े चार सो वर्षों की गुलामी लाई थी या साड़े चार सो वर्षों तक अफरीका में अंग्रेजों का सामराजी चला था और अफ्रीका के एक एक देश को सीधी सरल रेखा में उन्होंने बाट दिया अगर आप थोड़ा सा विश्व के मानचित्र का अध्यन करेंगे तो अफ्रीका का नक्षा अगर आप देखेंगे तो अफ्रीका के जो देश हैं जैसे नाइजीरिया है जैसे सोमालिया है, जैसे एथियोपिया है, जैसे जिंबाब्बे है, ऐसे अफरीका के छोटे बड़े देशों को आप देखेंगे नक्षे में, तो सभी देशों की सीमा रेखा है, एक सरल रेखा है, स्ट्रेट लाइन है, कोई देश चौकोर है, कोई तिकोना है, कोई पंचक कोई शटकोनी हैं इस तरह से देशों को काटा है मैं आपको जो कहना चाहता हूं वो ये कि देश की सीमाएं कभी भी सीधी सरल रेखा नहीं होती देश की सीमाएं टेडी मेडी रेखा होती हैं भारत की सीमा को देखो अंग्रेज तो भारत को खंडगंड तोड़ना चाहते थे वो तो भारत देश के ऊपर भगवान की क्रपा हुई कि सरदार बल्लब भाई पटेल जैसा लहोपुरुश हम को बेज दिया उसी समय में और उनकी दूर द्रश्टी थी उन्होंने अंग्रेजों की चाल को काम्याब नहीं होने दिया वरना अंग्रेज तो भारत के 565 टुकड़े करना चाहते थे और भारत को वो ऐसे ही बांटने की योजना लेके आये थे जैसे अफरीका को उन्होंने बाटा तो अफरीका के देशों के बारे में आप ध्यान से देखेंगे सबी देशों की सीमा हैं स्ट्रेट लाइन में हैं सीधी सरल रेखा है ऐसे माटा है अंग्रेजों ने मन मानी से मन मरजी से तो अंग्रेजों की योजना थी जैसे अफरीका में उन्होंने किया कि देश को छोड़ा तो बटवारा कराया उस देश का खंड खंड तोड़ा उस पूरे अफरीका के लोगों को वैसे ही उनकी योजना भारत के लिए थी कि भारत को वो छोड़ेंगे तो एक देश नहीं रहने देंगे उसको खंड खंड तोड़ेंगे तो उन्होंने क्या किया भारत में 565 रियासतें हुआ करती थी और जादा तर राजा ये कहा करते थे नहीं हमको तो भारत में विलय होना है भारत में मिलना है तो फिर अंग्रेज उनको और चिड़ाने के लिए कहते थे कि फिर आपकी मर जी भविश्य में आपका क्या होगा हम नहीं जानते तो इस तरह से राजाओं को भढ़का के राजकुमारों को भढ़का कर उनकी योजना थी कि वो भारत को 565 टुकड़ों में तोड़ें लेकिन उनकी ये योजना काम्याब नहीं हो पाई क्योंकि उनकी योजना को नाकाम्याब करने के लिए सरदार बल्लब भाई पटेल ने रात दिन एक कर दिया था और जी जान लगा दिया था इसलिए भारत की अधिकांश रियासते तीन को छोड़कर एक रियासत थी जम्मू काश्मीर एक रियासत थी उसका नाम था जूनागर जो गुजरात में है समुदर के किनारे है और एक रियासत थी हैदराबाद ये तीन रियासतों को छोड़कर 562 रियासतों ने अंग्रेजों की किसी बात को नहीं माना था और उनोंने संकल्प लिया था कि भारत की आज़ादी के साथ हम भारत में ही रहेंगे भारत में ही विले होंगे हमारा भारत से अलग कोई हस्तित्त नहीं है तो अंग्रेजों की चाल कामयाब नहीं हुई पांच्सो बासथ रियासतों ने भारत में मिलने का फैसला किया था और वो विले हो गए तीन रियासतें अंग्रेजों की चाल में फसी थी जम्मू काश्मीर फसा हैदराबाद फसा और जुनागर फसा इन तीन रियासतों को अंग्रेजों ने बढ़का रखा था कि आप भारत में मिलोगे तो कोई फाइदा नहीं है आप भारत से अलग हो जाओ एक नया राश्टर बनाओ तो जम्मू काश्वीर में ये मांग शुरू हुई थी कि हम भारत से अलग एक नया राश्टर बनाएंगे इसी तरह जुनागर का जो राजा था वो मुसल्मान था उसने ये कहना शुरू किया था कि हम तो पाकिस्तान में जाके मिलेंगे और हैदराबाद का जो निजाम था वो भी ऐसी बातें करता था वो कहता था या तो मैं स्वतंत रहूं नहीं तो मैं पाकिस्तान में जाऊं भारत में तो नहीं मिलूंगा लेकिन सरदार पटेल की होशियारी ने और सरदार पटेल की बुद्धिमत्ता ने इन तीनों राज्यों को थोड़े समय के बाद फिर से भारत में मिला लिया था अंग्रेजों का साशन खतम होने के बाद ये तीनों रियासतें भारत में आकर मिली ये एक कहानी है जो हमारी समझ अंग्रेजों के बारे में बनाने के लिए जानने के लिए आवश्यकता है दूसरी एक कहानी कि जब अंग्रेजों को ये समझ में आने लगा कि जादतर भारत की रियासतें अलग नहीं हो रही है वो सब भारत में ही मिलने को तैयार हैं तब उन्होंने जिन्ना को अपनी मोहरा बनाकर अपनी गुटी बनाकर खेलना शुरू किया जिन्ना को अंग्रेजों ने एक प्यादे की तरह से इस्तेमाल किया शत्रंज का जो खेल होता है ना उसमें कुछ प्यादे होते हैं वैसे ही जिन्ना अंग्रेजों का प्यादा बना और जिन्ना के पीछे अंग्रेज तब से लगे हुए थे जब मुहम्मद अली जिन्ना लंदन में वकालत पढ़ने के लिए गया था बैरिस्टर हुआ था वो लंदन से उसने पढ़ाई की थी तब से अंग्रेजों ने जिन्ना को देख रखा था और जब वो भारत लोटा तो सब तरह का सहयोग करके जिन्ना की एक पार्टी खड़ी की जिसका नाम मुस्लिम लीग पढ़ा ये मुस्लिम लीग को बनाने के लिए सारा पैसा अंग्रेजों ने दिया जिन्ना को और ना सिर्फ पैसा दिया बलकि अंग्रेजों ने अपने अखवारों में मुस्लिम लीग के बारे में चर्चा और बखान करवाना शुरू किया अंग्रेजों के जो अखवार निकला करते थे इस भारत देश में जिन्ना की पार्टी के बारे में खुब बड़ी-बड़ी खबरें छपती थी छोटा सा कोई कारिक्रम जिन्ना की पार्टी करे तो अंग्रेजों के अखवार में मुख प्रश्ट पर उसका समाचार छपता था और इस तरह से जिन्ना को हवा भरी अंग्रेजों ने और धीरे धीरे तयार किया कि तुम तो अलग देश मांगो पाकिस्तान भारत में रहने की तुमें कोई जरूरत नहीं है और इस तरह से जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग करना शुरू किया लेकिन भला हो भारत के मुसल्मानों का उन्होंने जिन्ना का समर्थन नहीं किया फिर धीरे धीरे अंग्रेजों ने कुछ मुसल्मानों को बंगाल के कुछ मुसल्मानों को और खासकर बिहार के कुछ मुसल्मानों को जो जिन्ना के साथ थे पैसे दे कर फंड दे कर रिश्वत दे कर लालच दे कर घूस दे कर तैयार करवाना शुरू किया कि तुम भी पाकिस्तान मांगो तो बंगाल में एक नेता निकलाया उसका नाम था सुहरा वर्दी और वो जिन्ना के साथ मिलके एक दूसरा नेता बना जिसने का मुझे पाकिस्तान चाहिए हमें संप्रदाई के आधार पर बटवारा चाहिए तो इस तरह से पाकिस्तान की मांग 1937 के बाद इस देश में खड़ी की गई अंग्रेजों की पूरी ताकत उसमें लगी पैसा लगा उनकी शक्ती लगी उनकी अकल लगी उनकी बुद्धी लगी और इस तरह से ये बाद बढ़ती चली गई बाद में क्या हुआ 1942 में अंग्रेजों ने दूसरे विश्युद में जब उनकी बहुत बुरी हालत हो गई दूसरा विश्युद 1949 से शुरू हो गया था और जर्मनी ने अंग्रेजों की कमर तोड़ दी थी उस समय जर्मनी का जो हिटलर था उसने अंग्रेजों को इतना मारा था इतना पीटा था कि हाल खराब हो गया था इनका बम गिराये थे इतने पूरे इंग्लेंड पर कि लाखों लोग मर गए थे और यूरोप के और देश जो अंग्रेजों को मदद कर रहे थे वो भी पिट गए थे तो अंग्रेजों की 1942 तक हालत बहुत खराब हो गई तो अंग्रेजों ने परोक शुरूप से ये कहना शुरू कर दिया कि शायद भारत में वो ज़्यादा दिन नहीं रह पाएंगे या भारत में ज़्यादा साशन नहीं कर पाएंगे और 1945 में जब दूसरा विशुद खतम हो गया और अंग्रेजों की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से द्वस्थ हो गई तब तो अंग्रेजों ने खुल कर कहना शुरू कर दिया कि अब भारत छोड़ कर वो चले जाएंगे और 1946 में बाकाइदा उसकी गोशना हो गई और 1947 में 15 अगस्ट को वो चले गई लेकिन जब 42 से अंग्रेजों का ये मन बन गया कि उनको भारत से चले जाना है छोड़ देना है तो उन्होंने भारत के नेताओं से बिना बताये हुए ट्रांसफर ओफ पवर की बात करना शुरू किया और उन नेताओं में बहुत महत्वण उनके लिए जिन्ना था और जिन्ना को फिर से उन्होंने यही बात समझाना कि अलग पाकिस्तान ले लो अलग देश ले लो तुम प्रदान मंत्री हो जाओगे तुम ऐसे हो जाओगे और ये सब चलना हो गया और आगे ये बढ़ता चला गया अंत में ये हुआ महात्मा गांदी एक बड़े नेता थे उस समय आजादी के अंदोलन के उन्होंने एक संकल प्ले रखा था वो ये कि भारत का बटवारा होगा नहीं किसी भी कीमत पर और महात्मा गांदी ने पूरे देश में ये एलान कर दिया था कि भारत बटेगा नहीं भारत एक रहेगा अखंड रहेगा अगर भारत का बटवारा कोई करना चाहता है तो उसको दिन में सपने देखना बंद कर देना चाहिए मैं होने नहीं दूँगा और एक दिन तो इतनी कठोर बात कही उन्होंने कि भारत का बटवारा बाद में होगा पहले मैं मरूंगा और मेरी लाश पे भारत का बटवारा होगा तो गांदी जी ने ये एलान कर रखा था और आपको शाहिद मालूम है ये बात कि भारत के करोणों नागरिक गांदी जी के साथ थे तो करोणा लोग भी गांदी जी के संकल्प के साथ थे हिंदू हों, मुसल्मान हों सब लोग गांदी जी के साथ कहते थे कि हमें भी भारत का बटवारा नहीं कराना है तो माउंट बेटन नाम का एक आदिमी बेजा गया इंग्लेंड से और उसको इसलिए भेजा गया कि वो जाकर भारत का बटवारा कराने में मदद करे और माउंट बेटन को भारत में अंग्रेजों का आखरी वोईसराय माना जाता है आखरी गवर्नर जर्रेनल माना जाता है उसने आके जो गोटियां बिछाई उसके आधार पर भारत के बटवारे की प्रश्टभूमी तयार हुई उसने क्या किया जिन्ना को और ज्यादा राजनेतिक महत्वा कांच्छा से प्रेरित कराके एकदम से पक्का खड़ा कर दिया कि हमको तो पाकिस्तान नहीं चाहिए तो बाच्छीत शुरू हुई और उस बाच्छीत में जो अंदर के दस्ता वेज हैं जो मैं आज आप से कहना चाहता हूँ वो यह कि जिन्ना एक बार महत्मा गांधी से मिलने गया महत्मा गांधी ने जिन्ना को पूछा बही तुमको क्या चाहिए कि पाकिस्तान चाहिए, क्यों चाहिए, मुझे प्रधानमंत्री होने का है, अलग मुसल्मानों का देश बनाने का है, तो मातमात गांदी ने का कि भारत के मुसल्मान तो चाहते नहीं कि अलग पाकिस्तान बने, वो तो तुम्हारे साथ है नहीं तो जिन्ना ने कहा कि नहीं मेरे साथ बहुत मुसल्मान है तो गांदी जी ने कहा कि देश में एक जन्मत संग्रे करा लो तो जिन्ना उस बात से पीछे हट गया फिर गांदी जी ने बड़े प्रेम से समझाते हुए कहा कि तुमको प्रधानमंत्री ही होना है ना, तु भारत के हो जाओ। इसमें क्या बुराई है? लेकिन देश तो एक रहे, देश तो नहीं तूटे तो जिन्ना तुरंट तैयार हो गया। और गांदी जी को लगा कि इसकी यही कमजोरी है कि ये प्रधानमंत्री होना है इसको अब जिन्ना ने जब ये मान लिया कि मैं प्रधानमंत्री हो जाओं तो उसने का फिर भारत नहीं बटवारा मुझे करना फिर भारत को नहीं तोड़ना माने प्रधानमंत्री पत चाहिए अब जिन्ना के सामने जो व्यक्ति थे प्रधानम विशेश पर हम एक मामूली सी भूल करते हैं और वो देश के लिए पूरा इतिहास बदल देती है जब नहरू जी के सामने ये बात आई कि जिन्ना प्रधानमंत्री बनने के लिए बात कर रहा है और वो देश का बटवारा नहीं चाहता तो गांदी जी ने संदेशा बिजबा दिआ कि ठीक है जिन्ना को प्रधानमंत्री सुविकार कर लेने में कोई गल्ती नहीं है अगर देश टूटने से बचता है तो इसको प्रधानमंत्री सुविकार करने में कोई धिकत नहीं है नहरू जी ने एक बहुत कपारवा़ कहा परंपू Daisy जी हम لوगों को बार-बार ये कहते रहते हैं और मैं इस बात को विशेश रूप से ध्यान से सुनता हूँ कि भाशा का प्रमाद नहीं होना चाहिए बोली में प्रमाद नहीं होना चाहिए और वो प्रमाद नहरू जी की बोली में आ गया नहरू जी ने पबलिक एक स्टेटमेंट कर दिया पूरे देश की जनता के सामने उनका बयान आ गया कि मैं मुहम्मद अली जिन्ना को अपने कैबिनेट के मंत्री मंडल के चपरासी के रूप में भी नहीं देख सकता पंडित जवारला नहरू ने ये कह दिया कि मैं मुहम्मद अली जिन्ना को अपने मंत्री मंडल के चपरासी के रूप में भी नहीं देख सकता माने सीधी सी बात है कि मैं उनको अपने मंत्री मंडल का चपरासी नहीं बना सकता प्रधान मंत्री बनाना तो बहुत दूर की बात है और ये बात जिन्ना के दिल में तीर की तरह से चुप गई और जिन्ना ने फिर कहा कि अब तो मैं पाकिस्तान बना के ही रहूंगा चाहे जो हो जाए और यही अंग्रेज चाहते थे अंग्रेज उने फिर उस मौके को लपक लिया और जिन्ना को थोड़ी और हवा दी और थोड़ा भड़का दिया और फिर उसने मारकाट शुरू करा दी एक डाइरेक्ट एक्षन प्लैन शुरू हुआ था बंगाल में और जिन्ना के मुस्लिम लीग पारिटी के जो सदस्य हुआ करते थे उन्होंने तलवारे निकाल कर हिंदों का कतले आम शुरू कर दिया था बंगाल में और इस बयान के बाद सारी इस्थती और परिस्थती बदल गई महात्मा गांदी बहुत कोशिश करते रहे कि किसी तरह से बात बन जाए लेकिन वो बात नहीं बनी और जिन्ना उसके बाद फिर माना नहीं और गांदी जी को मिलने भी नहीं आया फिर उसने कहा कि पंडी जब आरला नहरू कहते हैं कि मैं उनके मंतरी मंडल का चपरासी बनने लाइक नहीं हूँ तब तो सवाली नहीं उठता अब तो मैं नया देश बना के ही रखूंगा और उसका प्रदान मंतरी बनके दिखाओंगा अच्छा जिन्ना का जो एक एक रहेगा बटवारा नहीं होगा लेकिन किसी ने उस डॉक्टर की बात पर ध्यान नहीं दिया और अंत मैं फिर वो हुआ अंग्रेज तो तयार बैटे थे तो अंग्रेजों ने अपनी संसद में एक कानून पास कर दिया जिसका नाम था इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट और इस कानून की परिभाशा में ये तै किया गया कि इस कानून के पास होते ही भारत के दो हिस्से हो जाएंगे एक भारत रहेगा दूसरा पाकिस्तान हो जाएगा पाकिस्तान कहां कहां हो जाएगा उसकी सीमा तै कर दी अंग्रेजों ने और भारत कहां कहां रहेगा उसकी सीमा तैकरदी अंग्रेजों ने और इस तरह से ये बटवारा हो गया और आपको इतिहास की एक सच्चा ही बताना चाहता हूं जो दर्द देती है दिल में वो ये कि पाकिस्तान मिलने के थोड़े महीने के बाद ही जिन्ना मर गया सच में मर गया और वो टीवी से मर गया उसको बोन टीवी थी तो बार बार उसके डॉक्टर की बात याद आती है कि उसका डॉक्टर ये कहा करता था कि ये पाच्छे महीने का महमाने इसको बन लेने दो प्रधान मंतरी बाकी तो फिर पूरा देश हमारा ही है लेकिन किसी ने उस डॉक्टर की बात को गंभीरता से नहीं लिया अगर ले लिया होता तो भारत की ये एतिहासी गलती हमसे नहीं हुई होती और पाकिस्तान नाम का देश अलग नहीं हुआ होता और ये भारत एक खंड देश रहता अब उसके बाद क्या हुआ कि जिन्ना तो मर गया और मरने के बाद फिर पाकिस्तान का जो हाल हुआ वो आपकी आँखों के सामने है उसमें मैं विस्तार में नहीं जाना चाहता क्योंकि पाकिस्तान के आंतरिक मामले में मैं दखल नहीं देना चाहता लेकिन जितना मामला भारत से जुड़ा हुआ है वो ये है अब इस मामले का अंतिम जो वो निकला सच बन के सामने कि बटवारा हुआ भारत पाकिस्तान तो मुसल्मानों को पाकिस्तान जाना है और हिंदूओं को पाकिस्तान से भारत आना है बहुत सारे मुसल्मानों ने पाक तो इतने लाख लोगों की मारकाट कभी किसी देश में नहीं हुई जो भारत में हुई, भारत और पाकिस्तान के बनने पर, लाखों लोगों का कतले आम हुआ है, उसके सही सही आंकड़े नहीं मिलते, पाकिस्तान के आने वाले और भारत से पाकिस्तान जाने वाले लाखों ल पहन बेटियों की हिज़्ञत लूटी गई लाखों छोटे छोटे बच्चों का कतल्याम किया गया उस जमाने के दस्तावेज को पड़ते हैं तो आखों में आसु आते हैं भर भर के गाडियों में, ट्रेनों में, बसों में, बैल गाडी में, गोरा गाडी में, खचर में इसका दर्द वही बता सकता है जिसका उजाड हुआ है घर और भारत में ऐसे लाखों परिवार है शायद मैं कहूं तो अब कुछ करोड परिवार ऐसे होंगे जो उजड़ कर पाकिस्तान से भारत में आए और सब कुछ उन्होंने वहां छोड़ा था कुछ नहीं ला पाए और यहां लाकर शूनने से उन्होंने अपना जीवन शुरू किया और आज भगवान की करपा से वो शिखर तक भी पहुँचें प्रणाम है उनकी महनत को बंदन है उनकी महनत को कि पाकिस्तान से उजड़ कर आए कुछ हाथ में नहीं था आकेले आए किसी की पत्नी छूट गई वहां पर किसी का पिता छूट गया किसी की बेटी छूट गई किसी की बहन छूट गई किसी की माँ छूट गई किसी का कुछ छूटा किसी का कुछ छूटा और किसी तरह से बारते पीटते भागते भूगते यहां आकर उन्होंने कहीं कहीं आशिया ने बनाए और आशिया अच्छे व्यवस्थित हैं लेकिन ये बटवारे का धर्द उनके दिल में जो टीस मारता रहता है ये शायद कब जाएगा मालूम नहीं है ये हमारी एक बहुत बड़ी एतिहासिक भूलती कुर्सी के एक पद के लिए प्रदानमंत्री पद के लिए ऐसा सप्ता का समझोता नह को बनवाना ही है और ये हमारे देश में एक बड़ा उन्होंने विश्का बीज बो दिया अब ये विश्का बीज ऐसा हमारे लिए मुश्किल बन गया है गले की फास बन गया है ना निगलते बनता है ना उगलते बनता है अब वो जो तीन राज भारत में मिलने को तैयार न कोशिश की कि ये जो तीन राज्य हैं इन तीनों राज्यों को भारत में मिलाने के लिए प्रयास किया जाए तो जूनागर राज्य को उन्हों ने मिला लिया बाद में हैदराबाद भी भारत में मिल गया क्योंकि सरदार पटेल ने दोनों राजाओं को ये कहा था कि तुम पा की वह भारत ग्रहम अंतरी बन चुके थे उन्हों ने एक ऐंतरिक सरवेक्षन ये कर आया था कि हैधरबाद रियासत मे रहने वाले लोगों से पूछो वह चाहते को तो पता चला 97 प्रतिशत लोगों ने ये कहा कि हम तो भारत में ही रहना चाहते हैं हमारा पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है तो सरदार बल्लब भाई पटेल को होसला बढ़ा उत्सा बढ़ा और उन्होंने हैदराबाद की निजाम को कहा कि तुमको जाना है तो चले जाओ ये राज्यतों भारत में ही रहेगा क्योंकि यहां के नागरिकों का कहना है कि हम भारत में रहना चाहते हैं और हैदराबाद का निजाम फिर तैयार नहीं हुआ तो एक दिन सरदार पटेल ने उनको संकेत में एक धमकी दी थी कि निजाम ये समझ लेना कि मैंने मेरे हातों में चूडिया नहीं पहन रखी है जब तक मैं तुम्हें जहिल रहा हूँ तब तक जहिल रहा हूँ जिस दिन मेरे को ऐसा लगा कि अब सीमा खतम हो गई है जहिलने की तो दो चार घंटे ही लगेंगे भारत की एर फोर्स के जवान भारत की सेना के जवान तुमारे हैदराबाद में उतरेंगे और एक जटके में पूरा हैदराबाद भारत में मिल जाएगा और उसके समानां तर हैदराबाद रियासत में एक संग्राम चल रहा था पूरी रियासत को भारत में मिलाओ नागरिकों की तरफ से एक आंदोलन चल रहा था और इस आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका थी आरी समाज के नेताओं की आरी समाज के नेता पूरे हिदराबाद रियासत में उस समय सक्रिये थे और भारत के कुछ समाजवादी नेता जैसे श्री राम्मनोहर लोहिया और उनकी एक बड़ी फाज ये सब इस बात के लिए सक्रिये थे हिदराबाद को भारत में मिलाना है तो हिदराबाद रियासत के गाओं गाओं में ये नेता घूम घूम कर प्रचार कर रहे थे और जनता को समझा रहे थे कि आपको पाकिस्तान नहीं जाना है भारत में रहना है तो उसका फल मिला था उस प्रचार का बहुत बड़ा फल मिला प्याला था, जंता ने ये फैसला कर लिया था, कि हम तो भारत में रहेंगे, तो निजाम एक दिन फिर भाग गया, भारत छोड कर, और भारत में पूरा हिदराबाद राजि मिला लिया गया, और इसी तरह से जुना-गड़का हुआ, जुना-गड़का भी शारा कासर, राजि थे हरी सिंग, उनके दिल में अंग्रेजों ने ये जोत जला दी, अलग देश बनाना, अलग राश्टर बनाना, बफर स्टेट बनाना, और वो इसी का गाना गाते रहते थे, और अंग्रेजों कमन में था, कि ये जम्मू कश्मीर तो अलग होई जाए, जैसे पाकिस्तान रहे थे, उसी समय पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर पर हमला कर दिया, और जैसे ही जम्मू कश्मीर पर हमला हुआ, तो महराजा हरी सिंग के हाथ-पाउँ फूल गए, उनके पास पूरी सेना नहीं थी, जो पाकिस्तान के हमले का सामना कर सके, और महराजा हरी सिंग को ये द अब तो लगा कि पाकिस्तानी राश्ट बन जाएगा तो अंत में उन्होंने हतियार डाले और सरदार बल्लब भाई पटेल के पास अपने प्रधान मंत्री को भेजा और कहा कि अब आप हमें बचाओ तो सरदार बल्लब भाई पटेल ने मुस्कराते हुए का कि हम क्यों बचा तो जो प्रधान मंत्री था महराज हरी सिंग्ग का बहुत होशया और बहुत चतुर व्यक्ति था उसने का कि इस समय बहस करने का समय नहीं है बाद में हम तै कर लेंगे लेकिन यह पाकिस्तानियों से तो हमें बचाना है अपने राज्य को तो सरदार पटेल ने का कि मैं मेर किसी शर्ट के भारत में मिलने का फैसला करो और एलान करो कि भारत में आपका पूरा राज्जी का विलय होगा उसी कंडिशन पे भारत की सेना आपको बचाने के लिए आएगी क्योंकि तकनी की रूप से जब तक आप भारत देश से जुड़ते नहीं है तक भारत की सेना आपकी रक्षा क्यों करेगी क्योंकि भारत की सेना तो भारत की सीमाओं की रक्षा करने के लिए है और जम्मू काश्मीर चुगी भारत का अंग नहीं बन पा रहा है और आपने एलान कर दिया है कि इसको स्वतंत्र देश बनाना है तो हम आपकी रक्षा तो नहीं कर पाएंगे तो प्रधान मंतरी भागा भागा वापस गया महराजा हरी सिंग के पास और कहा कि सरदार पटेल ने तो ना कह दिया है सेना तो नहीं आएगी जब तक हम भारत में विले के दस्तावेजों पर हस्ताक्षर नहीं करते भारत के साथ विले के संदी पत्र पर हम हस्ताक्षर नहीं करते तब तक भारत की सेना नहीं आएगी और हम तो अब मारे जाएंगे और उस समय पाकिस्तानी सेना श्री नगर के बिलकुल नजदीक में थी हमला करते हुए वो आगे बढ़ रहे थे कबाईली लोग पाकिस्तानी सेना में भरपूर मदद कर रहे थे तो महराज़ा हरी सिंग ने फिर दस्तावेज पर हस्ताक्षर किये भारत में जम्मू कश्मीर का विले हुआ और जम्मू कश्मीर भारत का अबिन अंग बना और सरदार पटेल के सामने जब यह दस्तावेज प्रस्तुत हो गए कि महराजा हरी सिंग ने सुईकार कर लिया है तो फिर सरदार पटेल ने आधेश किया कि अब भारत की सेना जम्मु काश्मीर कूछ करेगी तो भारत की वाईू सेना ने और थल सेना ने रातो रात 24 गंटे में जम्मू कश्मीर में जो अपरेशन चलाया, वो दुनिया का सबसे अद्बुत अपरेशन था, हजारों सैनिक उतार दिये जम्मू कश्मीर में, और उन सैनिकों ने जो पराक्रम दिखाया, वो भी दुनिया में अद्बुत था, आप कल्पना कर सकते हैं श्री नगर तक पाकिस्तान की सेना पहुंच चुकी हो आप सोचो कहा तक आ गई सेना वहां तक पाकिस्तान की सेना पहुंच चुकी हो तब भारत की सेना ने एंट्री की थी प्रवेश किया था और प्रवेश करते करते गाजर मूली की तरह से पाकिस्तानियों को काट दिया थ और भागते भागते भारत की सेना ने जब उनका पीछा किया तो पाकिस्टानी सीमा तक भारत की सेना पहुंच गई हाथ में आने वाला है यह ज़्यादा दूर नहीं है लेकिन उसी समय फिर हम से एक भूल हो गई और उस भूल की चर्चा मुझे करने है वो भूल क्या हो गई भारत के प्रधान मंत्री ने भारत के ग्रह मंत्री को बिना पूछे अपनी तरफ से युद्विराम की गोशना कर दी युद्विराम का नियम है कि जब युद्विराम की गोशना की जाती है तो कैबिनेट की मीटिंग बुलानी पड़ती है और उस मीटिंग में बात रखनी पड़ती है और पूरी cabinet उस पे सही माने और मंतरी मंडल का सबका हाँ हो जाए तब प्रधान मंतरी उसकी गोशना कर सकता है लेकिन प्रधान मंतरी महोदे ने ना तो cabinet की मीटिंग बुलाई ना उनकी सहमती ली उन्होंने अपने मन से गोशना कर दी और वो घोशना भी उन्होंने ऐसे नहीं की लोगों के सामने रेडियो पे जाके कर दी दिल्ली का ओल इंडिया रेडियो इस्टेशन है वहां गए और जाकर घोशना कर दी और अपनी तरफ से दुनिया बर को ये कह दिया कि हम संयुक तराश्टो संग की मद्यस्तता में इस जम्मू काश्मीर के मामले को हल करेंगे माने संयुक तराश्टो महासंग आए और हमारे और पाकिस्तान के बीच में चौधरी बन कर बैठे और इसका फैसला वो ये करे कि जम्मू कश्मीर भारत में रहेगा कि पाकिस्तान में रहेगा जब पहले से ही जम्मू कश्मीर के महराजाने ये बोल दिया था हस्ताक्षर कर दिये थे दस्तावेज उसके मौझूद है कि वो तो भारत में विले कर चुके हैं तो भारत के प्रधान मंतरी को ये कहने का कोई बात नहीं बनती कि भारत के और पाकिस्तान के बीच में जम्मू कश्मीर को हम एक डिस्प्यूटिड एरिया मानते हैं विवादित छेत्र मानते हैं और इसका फैजला से उक्तुराश्र महासंग में होगा बस वहीं से ये एक छोटा सा बयान हमारे गले की फास बन गया और हडी बन गया अब पाकिस्तान बार-बार इसी को कहता रहता है कि भारत ने तो बोला है जम्मू कश्मीर डिस्प्यूटिड एरिया है विवादित छेत रहे और भारत ने तो बोला है कि इसका फैसला सेयुक तुराश्ट्र महासबा के दौरा होगा तो सेयुक तुराश्ट्र महासबा के लोग आएं जम्मू कश्मीर में रहें भारत की सेना वहां से हटाई जाए पाकिस्तान की सेना भी वहां ना रहे और जम्मू कश्मीर में एक जन्मत संग्रे कराया जाए और वो जन्मत संग्रे के आधार पर जो तै हो उससे तै किया जाए कि जम्मू कश्मीर भारत में रहेगा कि पाकिस्तान में रहेगा अब तकनी की बात जो मैं कहा रहा हूँ कि वो पहले विलय हो चुका था जम्मू कश्मीर का तो ये प्रशने ही नहीं उठना चाहिए था लेकिन वो एक बड़ी भूल हो गई और उसी भूलने जम्मू कश्मीर को विवादित छेत्र अंतर राश्ट्री दुनिया में बना रखा है भले हमारे लिए जम्मू कश्मीर भारत का अंग है लेकिन सेयुक्त राश्ट्र महासवा के लिए जम्मू कश्मीर एक विवादित छेत्र है और विवादिच छेत्र में चौधरीयों को गुसने का दखल करने का अधिकार है तो जम्हु कश्मीर के मामले में सेंट राश्ट को भी दखल करने का अधिकार है और वहीं से ये सारा मामला खिचड़ी बन गया, खटाई में पड़ गया अच्छा खासा पूरा जम्हु कश्मीर वहां के महराजाने दस्तावेजों पर हस्ताकशर करके भारत के साथ विले कराया लेकिन प्रधान मंतरी महोदे के एक छोटे से बयान ने सारे मामले को बिगाड़ दिया अब ये मामला से उक्तराष्ट महासंग में है, से उक्तराष्ट महासंग में आप जानते हैं अमेरिका दादा है जो अमेरिका चाहता है वहां वही होता है, जो अमेरिका चाहता है वहां के लोग वही करते है और अमेरिका कभी नहीं चाहता कि ये जम्मू कश्मीर का मामला सुलच जाए क्योंकि वो ये मानता है अमेरिका कि भविश में जम्मू कश्मीर कभी अमेरिका की मदद करने के लिए आएगा इसलिए इसको विवादिती रहने दो क्योंकि विवादित छेत्र में गुसने के लिए रास्ता खुल जाता है अमेरिका को क्या इंट्रेस्ट है जम्मू काश्मीर में अमेरिका की ये रणनीती है कि भविश में कभी भी चीन के साथ युद्ध लड़ना पड़ा तो जम्मू कश्मीर अमेरिका के सेनिकों के लिए शरण स्थली बन सकता है बविश में चीन के खिलाफ अमेरिका को हवाई हमला करना पड़ा तो अमेरिका से हवाई जा जाकर चीन पर हमला तो नहीं कर सकते क्योंकि इतना पेट्रोल उन में नहीं चल पाएगा कि अमेरिका से उड़ान बढ़ें और चीन पे आकर हमला करें अमेरिका के हवाई जहाजों को उड़कर पहले उतरना पड़ेगा भारत के किसी इलाके में जो चीन के नस्दीक है फिर दुबारा उसमें इनन बढ़ा जाएगा तब जाकर वो हमला कर पाएंगे तो अमेरिका को दिखाई देता जम्मू काश्मीर बहुत सुरक्षित है चीन की सीमा वहां से लगती है तो भविश्य में कभी चीन से युद लड़ना पड़ा अमेरिका को तो जम्मू काश्मीर अमेरिका के लिए एर बेस का काम करेगा और ये एर बेस तभी तक काम करेगा जब तक जम्मू काश्मीर विवादित है इसलिए अमेरिका इस मामले को हल होने ही देना नहीं चाहता स्युक्त राश्र महासावा में जब जब ये विशय आया जब जब ये बहस हुई अमेरिका ने वीटो लगाकर इसको फसाया और इसको हल नहीं होने दिया और आज तक ये हल नहीं हो पा रहा है और ये हल नहीं हो पा रहा है तो उसका अंतिम दुश परिनाम क्या हो रहा है कि जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तान अपना हग जमाता है और जम्मू कश्मीर की जनता कहती है कि हम भारत में रहेंगे आप बोलेंगे जम्मू कश्मीर की जनता क्यों कहती है भारत में रहेंगे इतनी बार जम्मू कश्मीर में चुनाव हो चुके हैं और इतनी बार भारत की इस पार्टियों को लोगों ने वोट दे दिया है और इतनी बार वहां भारत के नेताओं की सरकारे बन चुकी है इस से बड़ा प्रमार और सबूत क्या चाहिए कि जम्मू कश्मीर की जनता भारत में ही रहना चाहती है लेकिन जम्मू कश्मीर के कुछ नेता जो अमेरिका से पैसा पाते हैं जिनको पाकिस्तान से धना आता है वो अलग राग अलापते रहते हैं और उन्होंने कुछ संगठन बना रखे हैं और उन संगटनों की मदद से गाहे बगाहे वो एक शिगूफा छोडते रहते है और उनका एक ही शिगूफा है प्लेविसाइट होना चाहिए जनमत संग्रे होना चाहिए अब मैं बांता हूँ कि वोट की राजनीत से बड़ा जनमत संग्रे और कौन सा होता है और आपने देखा है कि एक चुनी होई सरकार वहाँ पर है उसके पहले भी वोट हुए है और उसके पहले भी चुनी होई सरकार बन चुकी है तो सारी दुनिया को यह नहीं दिखाई देता कि वहाँ चुनी होई सरकार हैं बन रही है और वोट की ताकत पर बन रही है उनको तो आधार लेकर आतंकवादी गत्विदी चल रही है और उन आतंकवादी गत्विदियों से एक इलाका है जो पूरी तरह से प्रभावित है और वो इतनी बुरी तरह से प्रभावित है कि वहां रहने वाले मूल निवासियों को अपने घर छोड़कर द्वार छोड़ कर, संपत्ती छोड़ कर भाग कर कहीं दूसरी जगे शरनार्थी के रूप में रहना पड़ रहा है ये भारत में ही हो रहा है दुनिया के शायद किसी दूसरे देश में इसका उधारन नहीं मिलेगा अपने ही देश के मालिक, अपने ही देश के राजा, अपनी ही संपत्ती और सब्विता के मालिक अपनी सब संपत्ती सब्विता संस्कृती को छोड़ कर कहीं शरनार्थी की तरह से जीवन बिता रहे है मैं तो जम्मू में गया हूँ दिली में गया हूँ मैंने वो इलाका देखा है जहां जम्मू कश्मीर से निश्काशित पंडित जम्मू कश्मीर के पंडित बहुत दर्द भरी जिंदगी बिता रहे हैं उनकी पीडियां गुमनामी में खो रही हैं उनकी सब्विता उनकी संस् जा दे दिया है इसलिए आपको क्या करना है आपको क्या सीखना है मेरा आप से विनमर निवेदन है जो इस पूरी दुरगटना से हमें सीखना है वो ये कि कभी भी हम प्रमाद ना करें और ऐसी भाशा और ऐसी बोली का इस्तेमाल कभी ना कर दें कि भविश में हमारा एक कोटा सा वाकिय भारत स्वाबिमान के पूरे काम के लिए मुश्किल बन जाए इस पूरी दुरगटना से जो सीख लेने की जरूरत है और दूसरा उनमाद में आकर आवेश में आकर जोश में आकर होश को खोकर कुछ ऐसा ना कर बैठे हैं जो भविश्ची के भारत के लिए ख बाद हुई पाकिस्तान को हमने हरा दिया जम्मौ कश्मीर को आज़ाद करा लिया बहरत का अंगवी बन गया उसके बाद फिर पाकिस्तान ने दोस्सा हस किया और आप जानते हैं 165 में हमला किया 165 के पाकिस्तानी हमले के पहले 1962 में चीन का भी हमला हुआ और चीन के हमले में हमसे एक बड़ी भारी भूल हुई भारत देश में चीन के राश्ट्रपती आये थे चाओ एन लाई और उनकी भारत के प्रधान मंत्री से बारता हुई थी और वो भारत में आकर ये बात करके गए थे कि भारत और चीन तो भाई भाई है कभी बेविश्य में इनके दुश्मन ओने की कोई संबावना नहीं है अब चीन के राश्रपती की इस बात को भारत के प्रदान मंतरी ने ब्रहम वाक्यमान लिया और भारत के प्रदान मंतरी ने उस से ज़ादा जोर से कहना शुरू कर दिया हिंदी चीनी भाई भाई हिंदी चीनी भाई भाई अब चीन एक आँख लगा के बैठा था भारत पर और वो भारत के उपर हमला करने की तैयारी कर रहा था और यहां आकर उनका राश्रुपती कह रहा था कि भारत और हम एक दूसरे के भाई भाई है चीन अपने देश में तैयारी कर रहा था भारत पर हमला करने की क्योंकि चीन को भारत का कुछ इलाका चाहिए और वो इलाके का नाम क्या है आप सबी जानते हैं हमारा जो लद्दाक है लद्दाक के साथ लगा हुआ एक बहुत बड़ा छेतर है जिसको अकसाई चिन कहा जाता है ये अकसाई चिन हजारों साल से लद्दाक का अंग रहा हजारों साल से जितने पुराने से पुराने दस्तावेजों को खोल कर देखो तो पता चलता है कि अकसाई चिन का जो छेतर है वो लद्दाक का अभिन अंग है और चीन की नजर उस अकसाई चिन पर लगी हुई थी भारत की आजादी के पहले चीन की सरकार ने अंग्रेजों की सरकार के साथ कुछ सांटकांट भी की थी और संदी भी की थी एक बार अंग्रेजों की सरकार ने अकसाई चिन का एरिया चीन को दे देने की गोशना की थी बाद में अंग्रेजों का और चीनी लोगों का आपस में कुछ विवाद हो गया जगडा हो गया तो अंग्रेज अपनी बात से पलट गए थे तो ये जो अकसाई चिन है वो लद्दाक का छेतरहा हजारों वर्षों से चीन को वो चाहिए था अंग्रेजों से एक बार उन्होंने लेने की कोशिश की थी 1912 के आसपास और अंग्रेजों ने गोशना भी कर दी थी कि चीन के साथ अगर हम कोई संदी करें तो बदले में अकसाई चिन चीन को दिया जा सकता है बस एक ही शर्त है कि चीन तिबबत को एक स्वतंत्र देश की माननिता दे चीन ने वो नहीं किया तिबबत को स्वतंत्र देश की माननिता नहीं दी तो अंग्रेज पीछे अट गए और उन्होंने का अकसाई चिन भी हम चीन को नहीं दे सकते वहाँ से ये विवाद शुरू हुआ आजादी जैसे ही मिली तो चीन की नजर थी कि अकसाई चिन भारत से लेना है इसलिए चीन ने 1962 में भालत पर हमला कर दिया और उस हमले के पहले की परिस्थिती अपने देश में ये थी कि भारत के प्रदान मंत्री हर जगे भाशन करते थे और बोलते थे हिंदी चीनी भाई भाई हिंदी और चीन में तो कभी जगड़ा होगा नहीं युद्ध होगा नहीं, तो इसलिए हत्यार बनाने की जरूरत नहीं, सेना को रखने की जरूरत नहीं, सेना की ताकत बढ़ाने की कोई जरूरत नहीं, तो भारत में हत्यार बनाने वाली जो फैक्टरियां थी, उनको बंद कराने का आदेश आया, क्यों? क्योंकि सेना के उपर ज्यादा खर्च करने की जरूरत नहीं है क्यों? क्योंकि सेना को ताकतवर बनाने की जरूरत नहीं है क्यों? क्योंकि कोई हमारा दुश्मन ही नहीं है जो सबसे बड़ा दुश्मन हो सकता है चीन वहां के राश्ट्रपती बोल कर चले गए कि हिंदी चीन ही भाई भाई तो अब तो क्या हमें प्रमान पत्र चाहिए अब तो चीन हमारा भाई हो गया अब हमको तो लड़ना नहीं है उत्पादन करना नहीं है सेना पर खर्च बढ़ाना नहीं है और सेना पर जो खर्चा होगा वो किसी और विकास के काम में खर्च करेंगे तो सरकार की ये नीती बन गई तो पूरी सेना ढिली पड़ गई सेना को हत्यारों की सप्लाई कम हो गई सेना के उपर खर्च होने वाला पैसा कम हो गया सेना के लोगों को मिलने वाली तनखाएं कम हो गई इस तरह से सेना में काफी कुछ मानसिक रूप से असंतुलन शारिरिक रूप से असंतुलन आ गया और तैयारी में तो बहुत कमी आई चीन ने मौका देख लिया और ऐसा ही मौका देखकर उन्होंने हमला कर दिया और उस हमले में बड़ी फजियत होई चीन की तरफ से 1962 में जब हमला हुआ हमारे देश पर तो भारत की सेना बिलकुल तैयार नहीं थी इस हमले के लिए सेना को सपने में भी परोसा नहीं था कि चीन से हमला होगा क्योंकि भारत के प्रदान मंतरी को परोसा नहीं था कि चीन हमला करेगा लेकिन वो हमला हो गया और हमला हुआ तो हमारी कोई तैयारी नहीं थी आनन फानन में हमारे 1383 सैनिक शहीद हो गए थोड़े ही समय में और जब इतने सैनिकों की मरत शरीर आने लगे सीमा पर से तब भारत में खलवली मची और खलवली मची और फिर ये तैयारी शुरू होई कि चीन की सेना का जवाब देना चाहिए और इस हमले का प्रतिकार करना चाहिए तब तक चीन हमारे 72,000 वर्गमील जमीन पर कबजा कर चुका था और 72,000 वर्गमील जमीन जब चीन के कबजे में आई तो चीन के राश्ट्रपती ने एक दिन अपनी तरफ से गोशना कर दी कि अब हम युद्विराम करते हैं और इस तरह से युद्विराम खुद युद्विराम भी कर दिया क्योंकि जो और इलाका लेना था वो ले लिया उन्होंने और वही 72,000 वर्गमील हमारी जमीन आज तक चीन के कबजे में है और परमपुजने स्वामी जी ने जो दर्द आपके सामने कहा कि हमारे देश का कैला स्मान सरोवर भी चीन के कबजे में यह 1962 की लडाई में हमसे छिना यह 1962 के युद में एक तरह से हमारी पराजे हुई और उस पराजे में यह इलाका हमारे हाथ से चला गया और आज तक यह हमारे हाथ में वापस नहीं आया दुख और दुर्भा की यह है कि भारत की संसद ने कई बार अपने प्रस्ताव पारित किये और यह कहा कि भारत का जो इलाका विदेशियों के कबजे में है उसको वापस भारत में लाना है संसद में कई बार प्रस्ताव पास हो चुका है लेकिन उस प्रस्ताव पर अमल आज तक नहीं हो पाया और आज़ादी के 63 वर्षों में भी वो इलाका वापस नहीं आ पाया वो गया सो अपने हाथ से निकली गया और उसके बाद चीन ने एक नया शिगूफा खड़ा कर दिया कि अकसाई चिन का कुछ है रिया तो उसने हम से चीनी लिया जिसमें केलाश मांसरोवर जैसा छेतर चला गया हमारे देश का जो अरुनाचल प्रदेश है जिसको कभी एक जमाने में अंग्रेजों की भाशा में नेफा कहा जाता था नौर्थ इस्ट का जो इलाका है उत्तरी पूर्व का जो इलाका है अरुनाचल अब चीन कहता है कि ये भी हमारा और अरुनाचल प्रदेश में एक छेतर है जिसको तवांग कहते है चीन पता नहीं कहां से जूटे सच्चे दस्तावेज प्रस्तुत करता है दुनिया के सामने और कहता है कि ये तवांग तो हमारा है ये कभी तिब्बत का अंग रहा है और तिब्बत इस समय चीन के कबजे में है इसलिए तवांग चीन का होना चाहिए और इसलिए अरुनाचल प्रदेश में जब भी भारत के प्रधानमंत्री जाए या भारत के राश्रपती जाए तो चीन के राश्रपती की तरफ से एक बयान आ जाता है कि ये हमारा छेत्र है बहरत के प्रणानमंत्रिवां क्यों जा रहे ये हमारा छेटर है भारत के राश्रुपती क्यों जा रहे और अरोनाचल पृदेश और उसतवांग के छेटर में विकास के काम के लिए अगर कोई अंतराश्ड़ी ये संस्था मदद दे तो चीन उसमें अरंगे लगा देता है, रोडे अटका देता है, और कहता है कि ये संस्ता आप भारत को मदद नहीं, मुझे बात करो अरुणाचल प्रदेश में क्या होगा, भारत नहीं तै करेगा कि अरुणाचल प्रदेश में क्या होगा, तो अब हमारी सरकार के लिए फज करने में लगी रहती है कभी चीन के सामने ओफेंसिब नहीं हो पाती हमारी सरका इसलिए पराजे हो गई अगर तयारी होती तो शायद नहीं होती पराजे तो वह चला गया अब नया इलाका भी लेना है उसके लिए दबाव बनाना उसने शुरू कर दिया है आप अगर देनिक नियमित समाचार पत्र पढ़ते हो और अखवार के साथ पत्रिकाएं पढ़ते हो तो अक्सर आपको ये ख़वर आती होगी कि चीन ने अरुनाचल प्रदेश पर अपना दावा किया चीन ने तवांग पर अपना दावा पेश किया चीन ने अपने नक्षे में अरुनाचल प्रदेश को दिखा रखा है जबकि यह दोनों छेतर भारत के हैं और भारत के कबजे में हैं तो वहां एक छोटी सी गलती होई हमसे कि सेना की तैयारी नहीं हो पाई और सेना की तैयारी इसलिए नहीं हो पाई कि चीन हमारा भाई है हमको पता नहीं कि दुनिया में जो देश ह उनके संबंद एक जैसे और इस्थिर कभी नहीं होते हर देश के संबंद उस देश की राजनेतिक परिस्तिती के हिसाब से घटते बढ़ते हैं या बदलते रहते हैं कोई देश आज हमारा भाई है कल को दुश्मन हो सकता है कोई देश हमको यह कहेगा कि हम तो आपके सबसे जहर है और हमको काट खाएगा और पूरा विश और जहर हमारे देश में गोल देगा इसलिए हमेशा सेना की चौकसी और तैयारी रहनी चाहिए थी लेकिन वहां गलती हो गई और हम हमारा 72,000 वर्गमील इलाका गमा बैठे जो आज तक नहीं आया और दुख और दर्द ये ह कि भारत के किसी नागरे को केलाश मानसरोवर की परिक्रमा करने के लिए जाना पड़े तो चीन की सरकार से वीजा लेना पड़ता है और उनकी अनुमती के बिना हम हमारे केलाश मानसरोवर में पैर भी नहीं रख सकते इतनी गुलामी की इस्तिती हमारी है कैलाश मानसरोवर के बारे हजारों यात्री हर साल कैलाश मानसरोवर जाते हैं और वो वहाँ बहुत सारा पैसा खर्च करके आते हैं लेकिन वो सारा पैसा चीन की अर्थवेवस्था को मजबूत करने में जाता है उसका एक अंच भी भारत की मजबूती के काम में नहीं आता उस पैसे का ऐसी इस्तिती हमारे देश की बन गई तो फिर से एक छोटी सी भूल हुई और इतनी बड़ी सजा हमने पाई कि हजारों वर्गमी हमारा इलाका चला गया हमारा पवित्रतीर्थिस्थान चला गया और हमारे देश के लोगों का मनोबल टूटा और सेना का मनोबल टूटा वो अलग और आप जानते हैं कि इस चीन के युद्ध की 1962 की जो हमारी पराजे हुई इस पराजे ने ही श्री जवारलाल नहरू जी की जान लिए उनके नजदी की लोग बताते हैं कि हादसा इतना गहरा लगा उनके दिल पर कि चीन ने धोका कर दिया जिस देश पर उन्होंने सबसे ज़्यादा भरोसा किया उसने धोका कर दिया तो वो बरदाश्त नहीं कर पाए और 27 मही 1964 को वो स्वर्गवासी हो गए इस देश को और दुनिया को छोड़ कर चले गए उसके बाद भारत की कमान श्री लाल भादुर शास्त्री जी के हाथ में आई और उन्होंने बहुत बड़ा पराकरम दिखाया इस देश में प्रदान मंतरी बनते ही उन्होंने दो बातें कहीं पूरे देश को एक तो कहा कि सेना को ताकतवर बनाना है चाहे इसके लिए कितने भी संसादन जुटाने पड़े चाहे इसके लिए कहीं से भी मदद लानी पड़े और चाहे इसके लिए देश को एक समय भोजन छोड़ना पड़े लेकिन सेना की ताकत को बढ़ाना है और संसादनों को जुटाना है क्योंकि सेना की ताकत अगर कमजोर हुई तो देश के उपर फिर कोई विदेशी हमला होगा और फिर हजारों वर्गमील जमीन हमारे हाथ से जाएगी तो श्री लाल बहादुर शास्त्री जी ने नीती को उलट दिया शास्त्री जी के पहले की सरकार की नीती थी सेना पर खर्चा नहीं करना युद्द के सामान का उत्पादन नहीं करना हतियार नहीं बनाने अब शास्त्री जी ने उलट दिया कि सेने के उपर ही सबसे ज़्यादा खर्चा करना है और युद्ध के हतियारों के उपर खर्चा बढ़ाना है और जो कारखाने बंद कराए गए हैं उनको फिर से उत्पादन में लगाना है तो पूरे बजट का लगबग 25 प्रतिशत हिस्सा उन्होंने सेना के लिए आवंटित किया भारत के इतिहास में वो पहले और आखरी प्रधान मंतरी है जिनोंने बजट का 25 प्रतिशत हिस्सा सेना के लिए आवंटित किया और सेना को खुली छूट दी कि आप तैयारी करिए और ऐसी तैयारी करिए कि कल युद्ध लड़ना है दुश्मन कभी भी फिर आ सकता है पलट वार कर सकता है तो सेना में चाक चोबंदी शुरू है सेना में हतियार बनना शुरू है ताकत बड़ी और शास्त्री जी ने ये जो नारा लगाया था ना वो खाली नारा नहीं था जय जवान जवानों की जय होनी ही चाहिए इसके लिए उन्होंने करके दिखा दिया ताकत बड़ी सेना में सब काम फिर अच्छे से शुरू हो गए और सेना की ताकत बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ गई कि 1965 में फिर पाकिस्तान का हमला हुआ आप सभी जानते हैं और पाकिस्तान इस गलत फहमी में था कि भारत की सरकार की नीती ऐसी है कि सेना की मदद कम करो पैसे कम खर्च करो तो पाकिस्तान इस गलत फहमी में था कि इस समय भारत पर अमला करेंगे तो जम्मू कश्मीर को ले लेंगे हो क्योंकि भारत की सेना कमजोर है क्योंकि चीन से पराजित हो चुकी है क्योंकि चीन से हार चुकी है तो पाकिस्तान में 1965 में माने चीन युद्ध खतम होने के लगबग दो ढ़ाई वर्शों में पाकिस्तान का हमला फिर हो गया लेकिन पाकिस्तान को ये नहीं मालूम था कि भारत का प्रधान मंतरी बदल चुका है भारत की नीतियां बदल चुकी है भारत की सेना बदल चुकी है सेना की तैयारी बहुत हो चुकी है हतियार उनके पास बहुत आ गए है गोला बारूद भरपूर है उनके पास तो जब पाकिस्तान का हमला हुआ ना 1965 में तो बहुत बुरी पराजे हुई पाकिस्तान की बुरी तरह से मारा भारत की सेना ने पाकिस्तान को और आप हैरान हो जाएंगे हमला शुरू होने के बारे दिन के अंदर पाकिस्तानी सेना के पसी ने छूट गए थे पाकिस्तानी सेना के जो सेना नायक है न उन्होंने अपनी आत्मकता में लिखा है कि 1965 के युद में तो हम ऐसे बुरे फसे हमको कलपना नहीं थी कि भारत की सेना इतनी ताकत से जवाब देगी हम तो इस कलपना में थे कि अभी जाके दिल्ली पे कब जा कर लेंगे हम तो एक पाकिस्तानी सेना नायक ने मजाक में कह दिया था कि सवेरे की चाह लाहूर में पिये अब शाम का खाना में दिल्ली में खाऊंगा तो इस कलपना से आये थे वो तो हमला करने के लिए लेकिन भारत की सेना की तैयारी इतनी जबर जस थी कि दाथ खटे हो गए और बारे दिन में पाकिस्तानी सेना का 80% गोला बारूद खर्च हो गया बारे दिन में इतनी भैंकर लड़ाई हुई इतनी भैंकर मारा मारी हुई परिणाम क्या हुआ धीरे धीरे पाकिस्तान को लगा कि अब पीछे हटना ही पड़ेगा और भारत की सेना ने जब मारना शुरू किया था ना पाकिस्तानी सेना को तो लाहुर तक इलाका कबजे में ले लिया फिर लाहुर तक भारत की सेना पहुँच गई 1965 में अब पाकिस्तान का डर बढ़ गया कि ये लाहुर गया हाथ से फिर कराची गया फिर इसलावाबाद गया फिर हैदराबाद गया अब बचेगा क्या तो पाकिस्तान भाग कर अमरीका के पास पहुँचा और अमरीका के राश्रुपती को गोहार लगाई और उनसे कहा कि मुझे बचाओ हमें बचाओ अब भारत तो कबजा कर लेगा पूरा उनकी सेना लाहर तक पहुँच गई है तब अमरीका ने भारत के प्रधान मंतरी को कहा तो भारत के प्रधान मंतरी ने कहा कि मैं कुछ नहीं कर सकता हमला मैंने नहीं किया था हमला पाकिस्तान ने किया था अब मुझे उसका पूरी ताकत से जवाब देने का अधिकार है इस क्यों एक घटना उसके पहले घटित हो चुकी थी शास्त्री जी जब प्रधान मंत्री बने न तो अमेरिका से लाल रंग का गयों आता था इस देश में एक योजना चलती थी आप में से कई बुजर्ग लोगों को मालूम होगा आपने तो देखा भी होगा शाहिद खाया भी ह होगा वो गयों लाल रंग का गयों आता था पी उल 480 नाम की एक योजना चलती थी पी का मतलब होता है पब्लिक ल का माने होता है लोग और 480 अमेरिका के जानवर नहीं खाते थे वो भारत को खिलाया जाता था कारण क्या था भारत में उस समय गेहूं का उत्पादन थोड़ा कम था जितनी हमारी जरूरत थी उतना गेहूं पैदा नहीं होता था तो वो गेहूं हमें लेना पड़ता था और उसकी शर्ते बहुत अपमान जनक थी तो शास्त्री जी ने प्रधान मंतरी बनने के बाद एक बड़ा फैसला किया था कि ये अमेरिका का लाल गेहूं हमें खाना मनजूर नहीं है तो शास्त्री जी के जो सेक्रेटरी हुआ करते थे उन्होंने कहा कि अगर आप अमेरिका का लाल गेहूं नहीं खा सकते तो भूके मरने के लिए तैयार रहे तो शास्त्री जी ने कहा कि सम्मान के साथ भूके मरना मनजूर है लेकिन अपमान के साथ बिदेशी रोटी खाना मनजूर नहीं तो सेक्रेटरी हैरान हो गया और शास्त्री जी ने कहा कि तुम इसकी चिंता मत करो तुम तुमारा काम करो मैं मेरा काम करता हूँ और उन्हें भारत के लोगों को एक दिन अपील की सुमवार का दिन था दिल्ली के बहुत बड़े मैदान में सभा बुलाई लाखों लोग इकटे हुए और शास्त्री जी ने लोगों से कहा कि देश में गयों की बहुत कमी है अपमान जनक शर्तों पर अमेरिका से गयों आ रहा है ये गयों हमें खाना मंजूर नहीं है क्योंकि मेरी आत्मा गवाही नहीं देती है इसलिए आप भी ये गयों मत खाईए तो लोगों ने का नहीं खाएंगे तो शास्त्री जी ने का इसके लिए भूखा रहना पड़ेगा लोगों ने हाथ उठा के का भूखे रहेंगे और भारत के लोगों ने सोमवार का दिन वरत रखना शुरू कर दिया था और संपो भारत में शास्त्री जी के कहने पर लोगों ने भूखा रहना शुरू कर दिया हमारे देश में करोड़ों माताएं हैं जो आज भी सोमवार को वरत रखती है मैं कई बार उनको पूछता हूँ यह सोमवार को वरत कियों रखती है शंकर जी को प्रसंद करने के लिए तो उगती ने शास्त्री जी को वचन दिया था तो मैं कहता हूँ माता अब शास्त्री जी का बचन तो उनके साथ चला गया, वो तो उन्होंने बचन इसलिए लिया था कि देश में गेहूं का उत्पादन बहुत कम है, हम कम खाएंगे तो वे देशों से गेहूं नहीं लाना पड़ेगा, अब तो देश में भरपूर गेहूं पैदा हो रहा है, और को तो व्रती रखना है, क्योंकि शास्त्री जी को वचन दे दिया, माने भारत के लोग कितने पक्के हैं कि शास्त्री जी को कभी वचन दिया उन्नीस सो पैसेट में और उस वचन को निवा रहे हैं सन 2010 में, तो ऐसे करोणों भारत्वासियों के संकल्प से दो बातें हुई, एक तो ग्यों की खपत कम हुई, अमेरिका से ग्यों आना बंद हुआ, तो कोई क्राइसिस नहीं खड़ी हुई, और फिर देश में ग्यों उत्पादन की योजना बनी, और उसने ग्यों उत्पादन बढ़ा दिया, तो शास्त्री जी ऐसे व्यक्ती थे, तो अमेरिका को माल जास्त्री जी से काफी नजदी की थी, लगाओ था, उनको पकड़ा और का कि शास्त्री जी को रोको, नहीं तो पाकिस्तान तो गया, और पाकिस्तान गया तो अमेरिका की भविश्य की सारी योजनाए गई, और भारत की सेना चूगी लाहर तक पहुँच गई है, इसलिए ज़्यादा देर नहीं है, तब शास्त्री जी के ऊपर सोवियत संग का दबाव पड़ा, फिर सोवियत संग के दबाव में शास्त्री जी ने युद्विराम करवाया, युद्विराम के बाद शास्त्री जी ने पाकिस्तान के साथ एक समझोता किया, वो समझोता करने के लि पर कभी भी भविश्य में हमला नहीं करेगा ऐसा वाइदा करता है तो पाकियान ने लिखित रूप में ये कहा और उसके दस्तावेज मौजूद हैं कि हम भारत की तरफ कभी भी हमला नहीं करेंगे आख उठाकर नहीं देखेंगे बस इस बार हमें माफ कर दिया जाए और जो हुआ इलाका जो सेना के कबजों में था वो पाकिस्तान को वापस कर दिया लाहर तक गई हुई सेना वापस आ गई और उस सेना ने सब कुछ पाकिस्तान को दे दिया उसके बाद हम शांत हो गए शास्तरी जी के साथ एक दुरगटना हो गई कि इस समझोते को करने के लिए जब वो ताशकन गए थे तो आठ दिन तक लगातार पाकिस्तान के प्रधान मंत्री और उनकी मंत्री मंडल के वरिष्ट लोगों के साथ जो वारता चली नौवे दिन वारता पूरी हो गई थी और वो दिन था दस जन्वरी का रात को शास्त्री जी आराम से सोए लेकिन रात क जब वो सोए तो अगले दिन सुबह नहीं उठे क्या हुआ वो रात को सोते थे तो दूद पीते थे ये उनका नियम था और वो दूद उनका नौकर उनको बना के देता था तो शास्त्री जी के साथ उनका रसोया गया था इस काम के लिए लेकिन उस रसोया का ताशकंद में अपरण कर लिया गया और अपरण करके एक नकली रसोया को शास्त्री जी के यहां बेज दिया गया और उस नकली रसोया ने शास्त्री जी के दूद में जहर मिला दिया और वो जहर मिला दूद पीकर उनकी मरत्यू हो गए जब उनका मत शरीर वापस आया इस लेश में तो पूरा नीला और काला पड़ा हुआ था और दुख और दुर्भागी की बात ये है कि भारत की सरकार ने शास्त्री जी की मृत्यू के बारे में सारी दुनिया को जो कारण बताया और शाहिद आपने वी वो सुना होगा वो ये कि शास्त्री जी की हिर्दय गती रुकने से मृत्यू हो गई हर्ट अटेक बताया गया पूरे देश को मीडिया में अख़वार में टेलिवीजन पे रेडियो में ख़बर चली और बार बार एक ही ख़बर दिखाई गई कि शास्त्री जी की हिर्दय गती रुकने से क्योंकि उनका ना ब्लड प्रेशर हाई था ना उनका कॉलेस्ट्रोल हाई था ना उनका ट्राइगलिस्ट्राइड हाई था वह एकदम स्वस्त थे तंदरुस थे जब गए थे तो सब कुछ सामान ने था क्योंकि आप तो जानते हैं प्रदान मंत्री का हर दिन चेक अप होता ह तो शास्त्री जी के जो डॉक्टरों ने चेक अप करके दिया था, उसमें तो सब कुछ नॉर्मल था, ना बीपी बढ़ाय, ना ट्राइगलिस्राइड, ना कॉलेस्टरॉल, फिर उनकी हिर्देगती कैसे रुक सकती है, तो हमारे देश के कुछ नेताओं ने, ऐसा मुर्खता का जवाब दिया, इतना खराब जवाब दिया, उन्होंने कहा, कि शास्त्री जी की मृत्ति इसलिए हो गई, कि उनको बहुत ज़्यादा खुशी हो गई, तो बहुत ज़्यादा खुशी किस बात की हो गई, कि पाकिस्तान को उन्होंने सरेंडर करा दिया, और पाकिस्तान क उपर भारतिय सेना ने विजय पाली तो इतनी खुशी हुई शास्त्री जी को कि उनकी हिर्देगती रुक गई ऐसा मुर्खता पूर्ण बेकार का जबाब पूरे देश को दिया गया फिर शास्त्री जी का जब मुरत शरीर आया तो कई लोगों ने ये मान की कि अगर इनकी हिर्देगती रुकी है तो इसकी सचाई तो पता चल सकती है इनके अमरत शरीर का पोस्ट मार्टम कराया जाए लेकिन भारत सरकार ने वो नहीं होने दिया और भारत सरकार ने शास्त्री जी के अमरत शरीर का पोस्ट मार्टम नहीं होने दिया जैसे ही उनका मृत्शरीर आया जल्दी जल्दी करके उसका अंतिम संसकार कर दिया गया और वो अंतिम संसकार के बाद बात वहीं दब गई और उसके बाद कुछ कमीशन बैठे इंक्वाइरी हुई उसमें से ये बात निकली लेकिन रास्ते में वहीं बटक गई और आज तक सारा देश इसी अंदकार में है कि शास्त्री जी को हिर्दे गती से मृत्ती हुई जबकि उनको जहर दिया गया तो भारत में इस तरह की बूले होती रही हमारी सेना जीतती रही और जीते हुए इलाके को देती रही दुश्मनों के हाथ में दुश्मनों के ऊपर विजय करते रहे और उनको माफ करते रहे वो पराजित हुए दुश्मन फिर भी हम उनको माफ करते रहे और वही दुश्मन हमारे लिए नाग बनके डस्ते रहे वो इस्तिती आज हमारे देश में है पाकिस्तान के द्वारा जो हो रहा है तो हमारे देश में आज़ादी के पिछले 63 वर्षों में ऐसी राजनेतिक भूले हुई है एक राजनेतिक भूल और हुई है 1971 में जब बन्गला देश बना और पाकिस्तान का हमला हुआ उस युद्ध में भी हमने पाकिस्तान को मुझी खिलाई उनको धूल चटाई उनको पराजित किया और उस युद्ध में तो आपको एहरानी होगी 1971 के युद्ध में जब पाकिस्तान का हमला भारत पर हुआ और भारत ने इतना करारा जबाब दिया 3 दिसम्बर 1971 को युद्ध किया था पाकिस्तान ने शुरू 16 दिसम्बर 1971 तक पूरा पाकिस्तान पराजित हो चुका था और पाकिस्तान की सेना के 97,000 सेनिकों ने भारत की सेना के सामने आत्म समर्पा कर दिया था वो पूरी सेना पाकिस्तान की लगबग आदी सेना थी तो पाकिस्तान की आदी सेना भारत के कबजे में आ गई और फिर पाकिस्तान अमेरिका के पास गया और फिर अमेरिका से उसने बुझारिश की कि भारत से बचाओ, फिर अमेरिका का दबाओ भारत सरकार पे आया और उस दबाओ में हमने पाकिस्तान के 97,000 सेनिकों को छोड़ दिया, अगर ये भूल हमने नहीं की होती तो पाकिस्तान का ये आतंकवाद जो इतना बढ़ा, ये काश्मीर और भारत के सबी इलाकों में ये नुकसान कभी नहीं होता अगर 1971 में पाकिस्तानी सेला के 97,000 सैनिकों को हमेशा के लिए हमने खत्म कर दिया होता वो हमारे कब्जे में थे हम चाहते हैं वो उनके साथ करते लेकिन दुख है कि उन 97,000 पाकिस्तानी सैनिकों को भारत की जेलों में रखा गया पांच महिने तक उनको बिरियानी खिलाई गई अच्छा अच्छा खाना खिलाया गया और उसके बाद उनको छोड़ दिया गया बाइज़त बरी किया गया किसके लिए एक शिमला समझोते के लिए और शिमला समझोता वैसा ही कुछ था जैसे ताशकन समझोता था फिर हमने छोड़ा पाकिस्तान को पराजित करके और फिर पाकिस्तान ने वही किया हमारे साथ तो पिछले आज़ादी के 63 वर्षों में और आखरी कोशिश पाकिस्तान ने जो की थी वो आप सभी जानते हैं कारगिल युद्ध के रूप में हमारी आखों के सामने आई वो कारगिल युद्ध भी पाकिस्तान के दुस्साहस का प्रतीक था तो आज़ादी के पिछले 63 वर्षों में जो राजनेतिक भूलें हमसे हुई हैं वो कुछ ये हैं जो हमारे लिए बहुत भारी पड़ गई हैं और बहुत गंबीर हो गई हैं और पिछले 63 वर्षों में हमसे कुछ आर्थिक भूलें भी हुई हैं और वो आर्थिक भूलें जो हुई उनमें सबसे बड़ी भूल जो हुई वो 1966 में हुई जब भारत के प्रधान मंत्री ने दुनिया के दबाव में आकर और खासकर अमेरिका के दबाव में आकर भारत के रुपए का अबमूलियन किया भारत का रुपए 1966 के पहले तक अमेरिका के डॉलर के लगबग बरावर था आपको हैरानी हो गई है जानकर 28 अक्टूबर 1949 तक भारत का एक रुपए अमेरिका का एक डॉलर के बरावर था 28 अक्टूबर 1949 तक भारत का एक रुपए ब्रिटेन के एक इस्टरलिंग पाउंड के बरावर था और भारत का रुपए इस्टरलिंग पाउंड और डॉलर के बरावर था तो रुपए की ताकत थी और क्रेशक्ति उस समय बहुत थी बाद में भारत सरकार ने अमेरिका के दबाव में आकर अपने रुपए का अवुमुलियन किया और 1966 में 3 जून को रुपए का एक साथ 57 प्रतिशत अवुमुलियन कर दिया गया 57 परसेंट डिवैलिवेशन हो गया रुपए का परिणाम क्या हुआ डॉलर 57 प्रतिशत मेंगा हो गया रुपिया 57 प्रतिशत सस्ता हो गया और उसके बाद एक सिलसला चला कि रुपई की कीमत गिरती ही गई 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 और मुझे आपसे ये बात कहते हैं बहुत दखे तकलीफ है कि हमने जब रुपई की मुल्लिका आकलन किया था जब सबसे पहले भारत आजाद हुआ था लगबग एक रूपया एक डॉलर थोड़े दिन में चार रूपया एक डॉलर फिर साड़े साथ रूपय एक डॉलर फिर बारे रूपय एक डॉलर फिर एक दिन अचानक से 21 रूपय एक डॉलर फिर एक दिन पता चला 32 रूपय एक डॉलर फिर 32 रूपय एक डॉलर फिर 42 रुपए एक डॉलर और एक दिन तो पचास रुपए डॉलर तक पहुच चुका है इतने रुपए की कीमत गिर चुकी है माने आजादी के पिछले 63 वर्षों में हमारी अपनी गलती से हमारी अपनी भूल से रुपए का कितना वमुल्यन हुआ है अगर एक रुपए एक डॉल को ध्यान में रखें और अब पचास रुपए एक डॉलर है तो रुपए का अवमुल्यन लगबग पचास गुना हो चुका है और यह रुपए के अवमुल्यन के पचास गुने होने का मतलब रुपए की कीमत 5,000 प्रतिशत कम हो चुकी है और यह कीमत कम होने का मतलब हमारे पर विदेशों का कर्जा 50 गुना बढ़ चुका है अगर हमने 1947 में एक ġॉलर का कर्ज लिया हो अब 2010 में उसको वापस करना हो तो जब हमने कर्ज लिया था तो एक रूपया था एक डॉलर अब कर्ज वापस देना है तो जो एक रूपय का कर्ज था वो 50 रुपए में वापस होगा तो कर्ज 50 गुना बढ़ा लिया कर्ज का ब्याज 50 गुना बढ़ गया और विदेशी कमपनियों को जो मुनाफ़ा यहां से हो रहा है वो 50 गुना बढ़ गया क्योंकि डॉलर 50 गुना ताकतवर हो गया यह बहुत बड़ी आर्थिक भूल हमने की 1966 में और इस भूल को लगातार होने दिया और होते होते आज रुपया इतना कमजोर हो गया दुनिया का कोई देश अपनी करेंसी की ताकत को कम नहीं होने देता लेकिन भारत ने अपने रुपय की ताकत को इतना कम होने दिया यह आर्थिक भूल हमसे बहुत बड़ी होई और इसी तरह की एक आर्थिक भूल पिछले 63 वर्षों में हमसे होई 1991 में जो कल में आपसे कह रहा था वो यह कि विदेशी कमपनियों के लिए सारे दरवाजे हमने खोल दिये जिस विदेशी कमपनी को भारत से भगाया था 1942 में जिस विदेशी कमपनी के लिए हमने नारा लगाया था बारत छोड़ो आज उन विदेशी कमपनियों को हम दरवजा खोल के वापस बुला रहे हैं और कह रहे हैं वापस आओ और भारत को लूट कर चले जाओ तो जो कमपनी गई थी वो फिर वापस आ गई और अकेली नहीं आई है अब हजारों कमपनी आई है पहले एक कमपनी को भगाते रहे 500 साल तक अब 5000 कमपनी आ गई उनके लिए उदारी करण की नीती वैश्वी करण की नीती और इन कमपनियों ने अंधा दुंद लूटना शुरू किया है इस देश को और लाखों करोनों रुपई की संपत्ती ले जा रहे है ये बात में पहले ही कह चुका हूँ यहां सिर्फ संकेत में कह रहा हूँ तो आज़ादी के पिछले 63 वर्षों में कई राजने तिक भूलें हुई है और कई आर्थिक भूलें हम से हुई है और उनका दुष्परिनाम पूरा देश बुगत रहा है आज़ादी के बाद में एक और भूल हूई है जो बड़ी राजने तिक भूल है जिसका संकेत परम पुझनी स्वामी जी कर चुके हैं आज़ादी मिली 15 अगस्त 1947 को तो हमने हमारा संविधान बनाना शुरू किया और भारत का संविधान बनके तयार हुआ 26 जनवरी 1950 को इसके लिए एक संविधान सभा का निर्माण किया गया उस संविधान सभा में 296 सदस्य थे जिनोंने 11 महिने और 18 दिन काम करके संविधान तयार किया लेकिन 11 महीने और 18 दिन में काम कुल 166 गंटे हुआ और उसमें सम्विधान तयार हो गया भारत का सम्विधान दुनिया का सबसे बड़ा सम्विधान है इतना बड़ा लिखित सम्विधान दुनिया के किसी देश के पास नहीं है जो भारत के पास है तीन सो पंचानवे तो अनुक्षेद हैं जिसको हम आर्टिकल्स कहते है और इतना मोटा सा पूरा पुस्तक है शास्त्र जैसा आप कभी भी खरीद के देख सकते हैं दुनिया के किसी देश में इतना बड़ा सम्विदान नहीं हमने बनाया तो बहुत बार मेरे मन में ये आता कि मात्र 11 महीने 18 दिन के समय में इतना मोटा सम्विदान कैसे बना लिया हमने इसको बनाने में तो ज्यादा समय लगना चाहिए जब खोजना शुरू किया तो पता चला कि सम्विदान में हमने कुछ खास नहीं बनाया अंग्रेजों ने एक कानून बनाकर हमारे देश में छ गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट में जो कुछ लिखा था वही सबकुछ भारत के सम्विदान में है कुछ बदला नहीं और गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट अंग्रेजों ने बनाया था भारत पर राज्य करने के लिए भारत को गुलाम बनाने के लिए और भारत पर सा अमरज इस्थापित करने के लिए उसी को पूरा का पूरा सम्विधान के रूप में हमने स्विकार कर लिया तो सम्विधान सभा में जो बड़े-बड़े नेता शामिल हुए थे ना उनके बयान अगर आप पढ़ेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे हमारे देश की सम्विधान सभा की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके चेर्मेन थे डॉक्टर भीमरा वंबेट कर उन्होंने उन्नीस सो त्रेपन में ये कहा राज्य सभा में बोलते हुए कि अगर मुझे कोई अनुमती दे दे तो मैं सबसे पहला व्यक्ति होँगा जो इस सम्विधान को जला दूगा पत्रकारों ने उनसे पूछा कि आप इस सम्विधान के निर्माता है और आप ही इसको जलाने की बात कर रहे है तो डॉक्टर भीमरा वंबेट करने कहा था कि इस सम्विधान से भारत के किसी नागरिक का भला नहीं होने वाला क्यों कि जल्दी जल्दी में बनाया गया ये सम्विधान है और उन्होंने बहुत बेवसी से ये कहा था कि मेरे पास कोई चारा नहीं था इतने कम समय में सम्विधान बनाना था और अंग्रेजों की तरफ से हम को ये Government of India Rule या Government of India Act का ड्राफ्ट दिया गया था हाधार उसको बनाकर और दुनिया के दूसरे देशों के सम्विधानों में से कुछ चीज़े निकाल कर ये भारत का सम्विधान तैयार हो गया ये भारत के लोगों द्वारा तैयार नहीं किया गया एक तरह से अंग्रेजों के बनाए गए कानून पर आधारित है तो परिणाम क्या हुआ वो सम्विधान बनने के और लागू होने के पिछले साथ सालों में ही 94 से जादा उसमें संशोधन हो गए माने सम्विधान अब ओरीजिनल रहा कहाँ साथ साल में 94 संशोधन 60 years और 94 amendments मरत इसका माने हर साल में लगवग बेढ़ से दो संशोधन उसमें हुए इनसे संशोधन किसी सम्विधान में तब हो सकते है जब उसमें कोई बहुत बड़ी खराबी हो या कंड़ी हो या कोई बड़ी बुराई हो वरना इतने संशोधन होने का कोई कारण नहीं है सम्विनान समा में सच्चिदारन सिना थे पंडि जवारलाल नहरू थे सरदार बल्लब भाई पटेल थे सरोजनी नाइडू थी राजकुमारी अमरत कौर थी ऐसे भारत के बड़े-बड़े दिगज नेता थे इनके बयानों को अगर आप पढ़ेंगे तो ह कलपना को ये सम्विधान कहीं भी पूरा नहीं करता और शहीदों के सपने इस सम्विधान से पूरे नहीं हो पाएंगे ये पक्का है और उनके बयान आज हमारे सामने हैं 63 सालों में हमें दिखाई दे रहा है कि ये सम्विधान ना देश का बला कर पा रहा है ना समाज का ब कल नहीं होता अंग्रेजों का कानून जो गवर्मेंट ओफ इंडिया एक वो तो हमारी गुलामी के लिए था उस पर आधारित हमारी आजादी का सम्विदान कैसे अच्छा हो सकता है और एक और ऐसी ही भूल हमसे हो गई वो यह कि अंग्रेज जब गए तो उन्होंने जितने क उलाम रखने के लिए आजादी के बाद भी वही 34,735 कानून चल रहे हैं कुछ और नए कानून हमने बनाए हैं वो पुराने कानूनों को ही आगे बढ़ने वाले हैं उनसे कुछ अलग नहीं अंग्रेजों का बना हुआ एक कानून है इंडियन पुलिस एक्ट 1860 में बना व क्रिमिनल प्रोचीजर कूड वो 1861 में बना आज भी चल रहा हैं अंग्रेजों का ही कानून हैं इंडियन फॉरेस्ट अक वो अंग्रेजों ने बनाय आज भी चल रहा हैं ऐसे 34,735 कानून जो अंग्रेजों ने भारत को गुलाम रखने के लिए बनाए वो ही आज़ादी के बाद चल रहे हैं इसलिए कई बार हमको ऐसा लगता है कि आज़ादी तो आई नहीं है ये तो अधूरी है ये तो अंग्रेजों को हमने भगाया लेकिन अंग्रेजियत को तो हम भगा नहीं पाए अभी तक अंग्रेजों के बनाए गए कानून है तो अंग्रेजियत भी इस देश में है और इसी तरह की एक बूल हम से हुई अंग्रेज आये थे तो उनकी भाषा आई अंग्रेजी अंग्रेज चले गए तो अंग्रेजी को भगा देना चाहिए था लेकिन अंग्रेज तो भग गए अंग्रेजी अभी भी इस देश में है और हम सब के लिए तकलीफ का कारण बनी हुई है भारत में मात्र एक प्रतिशत लोग अंग्रेजी जानते है लेकिन उपर से नीचे तक सारा काम अंग्रेजी में होता है सुप्रीम कोट में बहस अंग्रेजी में होती है सुप्रीम कोट में सुनवाई अंग्रेजी में होती है सुप्रीम कोट के फैसले अंग्रेजी में आते है ना वादी अंग्रेजी जानता है ना प्रतिवादी अंग्रे जी जानता है वो अपने फैसले को समझ नहीं पाता बहस क्या हो रही है उसको कुछ मालूम नहीं पड़ पाता चुपचा बिचारा खड़ा खड़ा देखता रहता है और कानून कहता है कि हम उसके लिए नियाय कर रहे है सबसे बड़ा अनियाय तो ये है कि उसकी भाशा में उसके फैसले नहीं आ रहे है और हाई कोट में भी अक्सर भहस अंग्रे जी में होती है भारत की बड़ी-बड़ी केंद्रिय प्रशाशनिक परिक्षाओं को पास करना हो तो अंग्रे जी आना बहुत जरूरी है जी नहीं आती उनके लिए भारत तो बेगाना देश बना हुआ है कोई दूसरा देश बना हुआ ये भाशा भी अंग्रेजों की अभी तक हम नहीं बगा पाई ये भी हम से भूल हो गई ऐसी कई भूले हमने आज़ादी के 63 वर्शों में की है और आज़ादी के पहले जो भूल हमने की है सबसे बड़ी भूल जिसका भुगतान आज तक ये देश कर रहा है एक राजा था जहांगीर उसका नाम था उसने अंग्रेजों की एक कमपनी को व्यापार करने का लाइसेंस दे दिया और मैं मानता हूँ कि पिछले 500 साल की सबसे बड़ी भूल वही हो गई इस इंडिया कमपनी को जहांगीर ने जब व्यापार करने का लाइसेंस दिया सन 1608 में तो शायद जहांगीर को ये भी नहीं मालूम होगा कि ये कमपनी एक दिन भारत को गुलाम बना लेग 200 वर्षों के लिए चला गया पहले कमपनी की गुलामी की हमने फिर उसके बाद में अंग्रेजों की सरकार की गुलामी की हमने 1608 से लेकर 1757 तक इस इंडिया कमपनी की गुलामी में हम रहे 1757 के बाद अंग्रेज सरकार और कमपनी की मिली जुली गुलामी में हम रहे और 1860 के बाद तो सीधे अंग्रेजों की सरकार की गुलामी में हम आ गए और इस गुलामी में सबसे बड़ा नुकसान हमारा ये हुआ कि आर्थिक रूप से हमारी बहुत लूट हुई और अंग्रेजों ने इतना लूटा इस देश को शायद दुनिया के किसी देश के इतिहास में उसकी मिसाल नहीं मिलेगी आपको आप हैरान हो जाएंगे ये सुनकर कि अंग्रेजों ने कितना लूटा और कैसे लूटा मैं पूरा विस्तार से तो नहीं बता सकता लेकिन 2-3 आपको उधारण जरूर दे सकता हूँ इस्ट इंडिया कम्पनी के अधिकारी यहां आते थे और लोट मार करते थे सबसे बड़ा अधिकारी जो इस्ट इंडिया कम्पनी का भारत में होता था उसको Governor General कहा जाता था बाद में उसी को Voice Rai कहना शुरू किया अंग्रेजोन है तो East India Company का सबसे पहला जो Governor General इस देश में आया उसका नाम था Robert Clive 1757 की ये कहानी है वो बंगाल के राजा के पास आया था बंगाल का उस समय राजा था उसका नाम था सिराजुद दौला तो सिराजुद दौला के पास Robert Clive पहुंचा था और उसने ये कहा कि हमको बंगाल में व्यापार करने का लाइसेंस चाहिए सिराजुद दौला ने मना कर दिया कि हम आपको व्यापार करने का लाइसेंस नहीं दे सकते क्यों? तो सीराजवत दौला ने कहा कि ँंग्रेचं का कुछ बरोसा न zij है ये जहां ब्यापार करने के लिए गुस्ते हैं उसी राज़ी पर कबज़ा कर लेते हैं इसलिए मैं मेरे राज़ी में अंग्रेचं को नहीं आने दूँगा उसने मना कर दिया तो रॉबर्ट कलाइब ने सिराजुद दोला को चुनोती दी और उसने ये कहा कि अगर आप मुझे व्यापार करने का लाइसेंस नहीं दे सकते तो मैं बंगाल पर हमला करूँगा और बंगाल राज्य को जीत लूँगा और उसके बाद मियापर व्यापार करूँगा तो सिराजुद दोला ने का ठीक हमला करके देख लो अगर तुम विजई हो गए तो बंगाल तुम्हारा है और मैं विजई हुआ तो तुमको बंगाल से बगा दूँगा और जाना पड़ेगा इस आधार पर रॉबर्ट कलाइब और सिराजुद दोला के बीच में एक युद्ध हुआ जिस युद्ध को आपने बच्पन में इतिहास की किताबों में पढ़ा होगा प्लासी का युद्ध प्लासी एक छोटा सा इस्थान है कलकत्ता के नज़्दीक में मैदान है एक वहाँ पर युद्ध तै हुआ और 23 जून 1757 को प्लासी का युद्ध हुआ ऐसा हम इतिहास में पढ़ते हैं लेकिन जब दस्तावेज देखना शुरू किया मैंने तो पता चला कि 23 जून 1757 को प्लासी के मैदान में कोई युद्ध ही नहीं हुआ क्या हुआ अंग्रेजों ने सिराजु दौला को चुनोती दी थी युद्ध की तो सिराजु दौला की सेना जब आई युद्ध के लिए तो अंग्रेजों की सेना से वो बहुत बड़ी थी ये जो रोबर्ट कलाइब था अंग्रेजों की सेना का सेना पती इसके पास सिर्फ साड़े तीन सो सैनिक थे और सिराजुत दोला की जो सेना थी उसके पास अठारे हजार सैनिक थे अब आप कल्पना करिए कि अंग्रेजों के साड़े तीन सो सैनिक और भारती सेना के अठारे हजार सैनिक युद्ध में कौन जीतेगा तो आप कहेंगे भारत की सेना जीतेगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ हुआ क्या कि जब रॉबर्ट कलाइब ने देखा कि मेरे सामने तो इतनी बड़ी सेना है और रॉबर्ट कलाइब की सेना तो बहुत छोटी सी है तो उसने युद्ध का पैतरा बदल दिया और उसने एक चाला की की और चाला की क्या की कि अपना एक आदमी उसने सिराजद दला की सेना में भेजा और उस आदमी को ये कहा कि तुम जाकर ये पता लगाओ कि सिराजद दला की सेना में कौन व्यक्ति है जिसको रिश्वत देकर खरीदा जा सकता है बेश्टा चार करके अपनी तरफ में लाया जा सकता है तो उसका दूत गया सिराजद दौला की सेना में पता करने तो सिराजद दौला की सेना का सेना पती था मीर जाफर वो पैसे का थोड़ा लालची था और कुर्सी का भी लालची था तो मीर जाफर के पास जब ये गया सैनिक, अंग्रेजों वाला तो मीर जाफर को उसने एक प्रपोजल दिया, एक प्रस्ताओ दिया कि मीर जाफर तुम अंग्रेजों से मिल जाओ, तो हम तुम को बंगाल का राजा बना देंगे तुम अभी तक सेनापती हो हम तुमको राजा बना देंगे मतलब सीधासा ये है कि मीर जाफर को प्रपोजल दिया गया कि तुम डिफेंस मिनिस्टर हो हम तुमको प्राइम मिनिस्टर बना देंगे तुम हमारे साथ मिल जाओ तो मीर जाफर ने का मुझे क्या करना पड़ेगा तो अंग्रेजों के सेना पती रोबर्ट क्लाइब ने का कि तुमको एक ही काम करना है युद्ध नहीं करना हमारे उपर हमला नहीं करना तो क्या करना रॉबर्ट क्लाइब ने का कि तुम तुम्हारे सेनिकों को बोलो कि वो हमारे सामने आत्म समर्पन कर दे और हम आत्म समर्पन जब करा लेंगे तुम्हारी सेना से तो तुम्हारी सेना और हमारी सेना मिल जाएगी मिलकर मीर जाफर और रोबर्ट कलाइब सिराज अदौला का मरडर कर देंगे हत्या कर देंगे और सिराज अदौला मर जाएगा फिर तुमको राजा बना देंगे तो मीर जाफर तयार हो गया उसको लालच आ गया और अंग्रेजों ने उसको ये भी कहा कि एक कोटी स्वण मुद्राएं भी देंगे तो स्वण मुद्राओं के लालच में और राजा बनने के लालच में वो पिखल गया, फिसल गया उसने अंग्रेजों से एक संधी कर ली और उस संधी के आधार पर 18,000 सेनिकों के सेनापती मेर जाफर ने साड़े तीन सो अंग्रेजी सेनिकों के सामने सरंडर कर दिया और अंग्रेजों के साड़े तीन सो सेनिकों ने 18,000 सेनिकों के उपर जीत हासल कर ली अभी 18,000 सेनिक और अंग्रेजों के साड़े तीन सो सेनिक मिलकर एक हो गए और इन्हों ने प्लैन बना लिया कि सिराज الدولा को मार देना है तो सिराज الدولा को मारने के लिए ये प्लासी के मैदान से चले गोड़े पर सवार होकर तो रॉबर्ट कलाईब आगे आगे था साले तीन सो उसके سैनिक पीछे थे और उसके पीछे अथारे हजार सैनिक थे और उन्हीं मेर जाफर भी था तो ये सब गोड़े पर चड़कर गए कहां गए मुर्शिदाबाद नाम की एक शहर तक गए क्योंकि उस जमाने में राज़धानी मुर्शिदाबाद थी बंगाल की और राजा जो था वो मुर्शिदाबाद में रहता था तो रॉबर्ट क्लाइब ने अपनी डायरी में लिखा है कि मैं मेरे सैनिकों के साथ भारत के 18,000 सैनिकों को बंदी बना कर चल रहा था गोड़े पर मैं आगे आगे बैठा हुआ था भारत के सैनिक मेरे पीछे पीछे चल रहे थे और सड़क पर रास्ते के दोनों तरफ भारत के हजारों लोग हमारा जुलूस देख रहे थे और रॉबर्ट क्लाइब ने एक बात लिखिया अपनी डायरी में कि जो भारत के लोग मेरा जुलूस देख रहे थे वो मेरे जुलूस पर तालियां बजा रहे थे और जो भारत के सैनिकों को मैंने बंदी बनाया है वो आग्याकारी सैनिकों की तरह सिर जुका कर चले जा रहे थे फिर वो कहता है काश एक भी भारतवासी ने मुझे पथर उठा के मारा होता तो मैं उसी दिन मर गया होता और भारत का इतिहास उसी दि गया होता लेकिन ये भारत वासी पत्थर नहीं मारते हैं ये तालियां बजाते रहते हैं और अंग्रेजों का स्वागत करने के लिए सड़के दोनों किनारे खड़े होते रहते हैं ये बहुत दर्दनाक वाक्य है रोबर्ट लाइब खुद लिख रहा है कि भारत के हजारों लोग सड़के किनारे खड़े हो के ताली बजा रहे हैं और 18,000 सैनिक अंग्रेजों के सामने सिर जुका के चले जा रहे हैं अगर किनारे खड़े नागरिकों ने और सैनिकों ने मिलकर रोबर्ट क्लाइब को दबोच लिया होता या पत्थर मार दिये होते एक पत्थर भी तो रोबर्ट क्लाइब का कचूमर निकल गया होता और इस इंडिया कंपनी का सामराज जे उसी दिन इस देश में समापत हो गया होता लेकिन हम वो नहीं कर पाए और देश का इतिहास दूसरी दिशा में चला गया रोबर्ट क्लाइब और मीर जाफर मुर्शिदाबाद पह पिर मीर जाफर को राजा बना दिया और एक दिन रॉबर्ट कलाइब ने मीर जाफर को मरवा दिया और खुद वो बंगाल का राजा बनकर इस्ट इंडिया कंपनी का सामराज इस्थापित करके चला गया। होती हैं जिनको छ्मा किया जा सकता है कि लेकिन कarnya होती है जिनको पन्य किया जा सकता है अंग्रेजी में एक शब्द होता है किमालेयन ब्लंडर हिमाले जैसी बड़ी भूल Yakit शायद ये वही थी जो हमम से हो गई और उसके चलते ईस्टन इंडिया कंपनी का सामराज इस्था तक रहा बंगाल का गवर्नर जर्नल बनके और उसने लूटा बंगाल को लूट कर धनीकठा किया सोना चांदी हिरे जभारत और जब भरपूर मातरा में धनीकठा हो गया तो लंडन चला गया लंडन की पारलेमेंट में उसको एक बार पूछा गया कि तुम भारत से क्या पूछा गया कितना लेके आए तो रावर्ट कलाइब ने जवाब दिया कि मैंने गिना तो नहीं है लेकिन अंदाज बता सकता हूं और वो अंदाज क्या है तो वो कहने लगा कि भारत से सोनी के सिक्के चांदी के सिक्के हीरे जवारत लाने के लिए मुझे पानी के 900 जहाज कि आए पर लेने पड़ी इतना धन और संपत्ती में भारत से लेके आया तो उसको पूछा गया दिए जहाज इतना बड़ा तो कहता है कि एक जहाज में कम से कम साथ से साथ से सतर मीटरे टन तोने के सिक्के आसके इतना बड़ा तो 60-70 मीट्रिक टन एक मीट्रिक टन में 1000 किलोग्राम होते हैं तो 60-70,000 किलोग्राम सोना आए इतना बड़ा एक जहाज और ऐसे 900 जहाज भरके वो यहां से ले गया तो आप कल्पना करिए कितना लूटा भारत को और ये रॉबर्ट कलाइब अकेला लुटे रहा नहीं था भारत को लूटने वाला रॉबर्ट कलाइब आया लूट कर चला गया उसके बाद वारेन हैस्टिंग आया वो लूट कर चला गया फिर उसके बाद हमारे देश में 84 अंग्रेजों के गवर्णर जनल आए रॉबर्ट कलाइब वारेन, हैस्टिंग, केनिंग, करजन लिलित गो और विलियम वेंटिंग डलहौजी और अंतिम गवर्णर जनल जो उनका जिसको हम माउंट मेटन कहते हैं तो रॉबर्ट कलाइब से लेके माउंट मेटन तक 84 गवर्णर जनल आए और सब ने लूटा है इस भारत को किसी ने छोड़ा नहीं है अंतर इतना है कि रॉबर्ट कलाइब ने कुछ ज़्यादा लूटा दूसरे उतना नहीं लूट पाए लेकिन लूटते ही रहे है और ये लूट का धन इंग्लेंड ले जाते रहे है हम लोगों ने ये 84 गवर्णर जनलों दौरा लूटा गया भारत से जो धन है उसका एक अनुमान लगाया है पूरा पक्का तो पता नहीं चल पाता लेकिन एक अनुमान है और वो अनुमान है कि करीब 300 लाख करोड रुपाई की संपत्ती इन अंग्रेजों ने लूटी है भारत देश से 300 लाख करोड इतना बड़ा धन और संपत्ती यहां से लुटा एक छोटी सी भूल हुई जहांगीर से उसने अंग्रेजी कंपनी को व्यापार करने का लाइसेंस दिया दूसरी भूल हम से हुई कि रोबर्ट कलाइब जैसे अंग्रेज को हमने पत्थरों से मार नहीं डाला बलकि उसके जुलूस का तालियां बजा कर स्वागत किया और ये दो भूलें इतनी भारी पड़ गई पूरे देश को कि अंग्रेजों का सामराजी 200 वर्षों तक चल पड़ा आपके मन में और एक प्रशना आएगा कि क्या इसके अलावा और भी कुछ भूलें हुई हमसे हाँ हुई जब इस इंडिया कंपनी को व्यापार करने का लाइसेंस मिल गया और जहांगीर नाम के राजा ने वो लाइसेंस दे दिया तो जहांगीर थोड़े दिन के बाद मर गया और जहांगीर के इस्थान पर फिर एक दूसरा मुगल बाश्या आ गया और उसका नाम था औरंग जेब औरंग जेब ने जब सत्ता समाली इस देश में तो अंग्रेजों के साथ उसका जबर्जस युद्ध हुआ और सन 1688 में औरंग जेब ने पूरी इस्थ इंडिया कमपनी की सेना को पराजित कर दिया और इस्थ इंडिया कमपनी पूरी तरह से हार गई और औरंग जेब की शरना गती उन्होंने सुईकार की और East India Company के अधिकान सुसेनिकों को औरंग जेब ने मार डाला युद में औरंग जेब के बारे में आप सबी जानते हैं थोड़ा करूर था निश्टुर था लेकिन बहुत भादुर भी था मारा उसने अंग्रेजों को और गाजर मुली की तरह से काट दिया 1688 में अंग्रेजों की सेना पूरी तरह से परास्त हुई तो औरंग जेब के पास वो अंग्रेजों के अधिकारी गए और माफी मांगी औरंग जेब से और कहा कि हमको आप माफ कर दीजे हम दुबारा कभी आपके उपर हमला नहीं करेंगे बस हमको भारत में रहने की परमीशन फिर से दे दीजे औरंग जेब के पहले जहांगीर ने लाइसेंस दिया और औरंग जेब ने उस लाइसेंस को मना कर दिया कि मैं इसको नहीं मानता जहांगीर से गलती होई वो गलती मैं नहीं दोरा सकता और मैं अंग्रेजों की कमपनी का लाइसेंस में रस्त करूँगा और आपको मारके वापस इंग्लेंड बेस दूँगा तो अंग्रेज घबरा गए, परेशान हो गए, औरंगजेब के सामने गए चरणों में गिर गए, रोने लगे, पीटने लगे चाती उसके सामने थोड़ी देर में औरंगजेब दरवित हो गया और उसने का अच्छा जाओ तुम्हें माफ किया और इस्ट इंडिया कमपनी को फिर से लाइसेंस रिन्यू कर दिया उसने और ये भूल फिर औरंगजेब कर गया कि 1688 में जब अंग्रेज पराजित हो गए तो फिर अंग्रेजों को भगाई देना चाहिए था इस देश से और लाइसेंस रिन्यू नहीं करना चाहिए था लेकिन वो लाइसेंस फिर रिन्यू हो गया और फिर इस्ट इंडिया कमपनी हावी हो गई और फिर इस देश में उन्होंने अपना सामराज्य और व्यापार इस्थापित कर लिया ये और एक बड़ी भूल हो गई एक भूल सिराज़त दौला के समय में एक भूल जहांगीर के समय में एक भूल ये औरंगजेब के समय उसके बाद और एक भूल हुई हमारे भारत देश में इस्थ इंडिया कंपनी के खिलाफ सबसे ताकतवर तरीके से लड़ने वाले कई राजा थे जिन्होंने अपना एक समू बनाया था एक बहुत बहादुर मराठा सामराजी के एक मालिक हुआ करते थे उनका नाम था जस्वंत राय होलकर उनकी सेना ने बहुत सारे भारती राजाओं को मिलाकर एक बड़ी सेना तयार की थी और जस्वंत राय होलकर का ये संकल्प था कि अंग्रेजों को मार के भगा देना इस देश में से और उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ एक निर्नायक लड़ाई लड़ने का फैसला किया था और ये निर्नायक लड़ाई 1805 की बात है 1805 में जस्वंत राय होलकर ने सिंधिया सामरज की सेना को मिलाकर एक बड़ी सेना बनाई थी और पंजाब में एक महराजा हुआ करते थे रणजीत सिंग उनके सामने एक प्रस्ताव भेजा था कि हम तीनों राज्य मिलकर अगर अंग्रेजों से मुकाबला करेंगे तो अंग्रेजों का खात्मा हो जाएगा और अंग्रेजों को भारत से भागना पड़ जाएगा तो उसके लिए उन्होंने एक संधी करने की कोशिश की थी लेकिन दुर्भाग इस देश का ये था कि वो संधी नहीं हो पाई जस्वंत्राय होलकर की सेना पंजाब में ब्यास नदी के पास तक आ गई थी अंग्रेजों से लड़ने के लिए और सिंधिया परिवार की और सिंधिया सामरजी की सेना को उसमें आकर मिलना था लेकिन अंग्रेजों ने चाला की करके सिंधिया के साथ एक अलग समझोता कर लिया सिंधिया परिवार में एक राजा हुआ करते थे दौलत राओ सिंधिया उन्होंने अंग्रेजों के साथ एक एग्रिमेंट कर लिया संदी कर ली और उसमें अंग्रेजोंने उनसे वचन ले लिया कि आपकी सेना कभी भी हमारे खिलाफ युद लोलने के लिए किसी के साथ नहीं जाएगी तो दौलत राव सिंदिया का ये समझोता जस्वंत राव होलकर को भारी पड़ गया तो सिंदिया की सेना वहां नहीं आई और इसी तरह से अंग्रेजोंने महराजा रंजीत सिंग के साथ एक अलग से समझोता कर लिया और महराजा रंजीत सिंग की सेना से वचन ले लिया कि वो भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए किसी का सायोग नहीं करेंगे तो महराजा रंजीत सिंग की सेना भी नहीं आई सिंदिया की भी सेना वहां नहीं पहुँची और खाली जस्वन तरह होलकर की सेना पहुँची और उसने जब देखा कि दोनों राजियों की सेना वहां नहीं है तो भाई बहुत परेशान हो गया फिर भी उसने बहादरुई से अंग्रेजों का मुकाबला किया और अंग्रेजों को मुकाबला ही नहीं किया पराजित किया और पराजित करके वो वहां से फिर वापस लोटा लेकिन वो बहुत निराश हो गया और उसके मन में हमेशा एक बात थी कि भारत के ही राजा भारत की रक्षा करने के लिए अंग्रेजों के खिलाफ अगर अपनी सेना नहीं दे सकते तो कौन विदेशी आकर भारत की रक्षा करेगा और उसने अपने मन में ये बना लिया कि अब तो शायद भगवान भी भारत की रक्षा नहीं करेगा जब भारत के राजा अपनी सेना को अंग्रेजों के खिलाफ लड़वाने को तयार नहीं है तब तो भगवान की ही मरजी ऐसी है और वो निराश हो के वहाँ से लोट गया और उसके बाद जानते हैं क्या हुआ जिन अंग्रेजों ने महराजा रंजीत सिंग के साथ समझोता किया था उनी अंग्रेजों ने महराजा रंजीत सिंग का सामराज खतम करा दिया और अंग्रेजों का कब्जा पूरे पंजाब पर हो गया महराजा रंजीत सिंग के हाथ में जब तक ताकत थी अंग्रेजों ने उसका उप्योग किया और जैसे ही महाराजार रंजीत सिंग्क की ताकत कंवोना शुरू हुए 1848 के आते-ाते अंग्रेज पूरे पंजाब पर हाभी हो गए और पूरा पंजाब अंग्रेजों के कब्जे में चला गया बाद में महाराजार रंजीत सिंग्क की मृत्यू हो गई उनकी म्रत्यू के बाद उनके बेटे को अंग्रेज पकड़ ले गए यहां से और लंदन में ले जाकर उसको कैद कर दिया और महाराजा रंड़ीत सिंग की जो धरम पत्नी थी श्रीमती जिन्दा कौर उनको पकड़ कर अंग्रेज ले गए उनके राज्य से और बनारस में दरदर की ठोकरे खाते हुए उनका अंतिम समय बीता तो महाराणी जिन्दा कौर जो पंजाब की महाराणी थी और महाराजा रंड़ीत सिंग का बेटा राजा दिलीप सिंग जो महाराजा होना चाहिए था पंजाब का ये दोनों को अंग्रेजों ने बहुत बुड़ी दुरदशा की थी और महाराजा दिलीप सिंग को तो लंडन में ले जाकर अंग्रेजों ने जबर जस्ती एक अंग्रेज लड़की से उनकी शादी करा दी और उनको हिंदू से ईसाई बना दिया और उसके बाद राजा दिलीप सिंग को आने नहीं दिया अंग्रेजों ने और जानते हैं अंग्रेजों ने क्या कर दिया कि राजा दिलीप सिंग को लंडन में बंदी बनाके महाराणी जिन्दा कोर को बनारस में निर्वासित कराके महाराजा रंजीत सिंग के खजाने का सबसे कीमती तोफ़ा जिसको आप कोहिनूर हीरा कहते हैं वो अंग्रेज छीन कर ले गए और वो कोहिनूर हीरा अंग्रेजों की महारानी के मुकुट में जड़ा रहता है और आज तक अंग्रेजों के ही कबजे में हैं भारत में वापस नहीं आया उस कोहिनूर हीरा की कीमत दुनिया के जोहरी लगाते हैं और वो बोलते हैं कि इसकी कीमत नहीं लगाई जा सकती इसका मूल निलधारित नहीं किया जा सकता ये बे मूल है, बे मिसाल है, अनमूल है तो हमारा सबसे अनमौल हीरा कोहिनूर अंग्रेजों ने लूटा और वो यहीं से लूटा था पंजाब राजी से लूटा था और महराजा रंजीत सिंग के खजाने से लूटा था क्योंकि महाराज रंजीत सिंग का खजाना अठारे सो पचास तक आते आते अंग्रेजों के कबजे में आ चुका था और उनका बेटा दिलीप सिंग अंग्रेजों के कंट्रोल में था वो कुछ कर नहीं सकता था बस रोता बिलखता वो अपनी दुर्दशा पर आसू बहाता रहता था आज तक वो हीरा महराणी के मुकुट में है और अंग्रेजों के देश इंग्लेंड में लंदन के एक म्यूजियम में रखा हुआ है आप कभी चाहें तो जाकर उसको देख सकते हैं मैं थोड़े दिन पहले गया था उस हीरे को देखने के लिए बहुत कोशिश की मैंने कि इसका मैं फोटो उतार लूँ लेकिन अंग्रेजों ने वो फोटो नहीं उतारने दिया मुझे मेरा कैमरा वहीं रखवा लिया मेरा मुबाइल बाहर रखवा लिया उसका फोटो नहीं उतारने दिया और वहां रहने वाले जो भारतवासी है उनको मैंने कहा कि आप तो 20 साल से 25 साल से 30 साल से यहां रहते हैं क्या आप कभी ऐसा नहीं कर सकते हैं कि इसका एक फोटो उतार के दे दे तो कहने लगे जब यह हीरा हमारा था तब तो यह हो सकता था अब तो अंग्रेजों के कबजे में है तो हम भूली जाएं तो अच्छा है यह हमारी मांसिक्ता बन गई है जो भारतवासी इंग्लेंड में रहते हैं उनकी यह हैसियत हो गई है कि वो कहते हैं कि इसको तो भूली जाएं तो अच्छा है तो अंग्रेजों ने कोईनूर लूटा यहां से अंग्रेजों ने कितने खजाने लूटे हैं यहां से और किस तरह से दुर्दशा हुई है हमारे देश की यह उसकी छोटी छोटी बाते हैं हमने कुछ भूले की हैं इतिहास में और उसमें से एक बड़ी भूल कि हम मिलकर अंग्रेजों से नहीं लड़े भारत में पाँच सो पैसट राजा थे अंग्रेज बहुत छोटे थे उनके सामने आपको सुनकर हहरानी होगी कि एक साथ सारे अंग्रेजों को अगर खड़ा कर दिया जाए पूरे भारत में तो उनकी संख्या कुल मिलाकर बावन हजार के आसपास थी आप ही सोचो बावन हजार अंग्रेजों को अगर बाइस करोड हिंदुस्तानी चाहते तो चीटी की तरह से मसल सकते थे एक दिन में लेकिन वो हम नहीं कर पाए क्यों नहीं कर पाए ये जो 22 करोड भारतवासी थे ये 565 रियासतों में बटे हुए थे हर रियासत का एक राजा था वो दूसरे राजा से नफरत करता था दूसरा राजा तीसरे से नफरत करता था तीसरा चौथे से नफरत करता था राजाओं में आपस में एक्ता नहीं थी उन्होंने आपस में संबाद नहीं किये उन्होंने आपस में कोई संगठन नहीं बनाया नहीं तो अंग्रेजों का सामराजितों कभी बनी नहीं पाता इस देश में तो इतिहास से जो हमें सबक सीखना है वो ये कि अगर हम बटे हुए रहेंगे तो हम कभी भी विदेशियों का मुकाबला नहीं कर पाएंगे चाहे कितने ही थोड़े विदेशी हमारे उपर हमला करें और अगर हम संगठित रहेंगे तो कोई विदेशी की हिम्मत नहीं है जो हमारी तरफ आँक उठा कर देखे क्योंकि वो हमारे सामने टिक नहीं पाएगा तो इतिहास की इन भूलों से जो हमें सीखना है वो ये कि हम संगठित रहें सुगठित रहें कभी भी हमारे आपस की दीवारे इतनी बड़ी न हो जाएं कि हम अलग अलग हो जाएं जैसे हमारे राजाओं ने गलती की वो गलती हम भविश्य में ना करें तो आने वाला समय कुछ और होगा और एक नया इतिहास इस देश में लिखा जाएगा तो ये जो बाते मैंने आज आपके सामने कहीं है इनके पीछे एक ही बात है जिसके लिए मैं आपके सामने ये कोशिश कर रहा हूं समझाने की कि हम भारत स्वाबिमान की तरफ से एक बड़ा अभियान चला रहे हैं आने वाले समय में हमारी ताकत बढ़ने वाली है अभी काफी ताकत बढ़ चुकी है थोड़े दिन में और बड़ी ताकत होने वाली है संख्या तो हमारी बढ़ने ही वाली है ताकत तो बढ़ने ही वाली है लेकिन ये बढ़ी हुई ताकत अगर संगठित नहीं रहेगी तो किसी काम की नहीं रहेगी मैंने कहा ना 22 करोड भारतवासी थे और 52,000 अंग्रेज थे 52,000 अंग्रेज 22 करोड पर 200 साल राज्ज कर गए वो एक ही कारण से कि हम बटे हुए थे विभाजित थे हमारा संगठन नहीं था आपस में संबाद नहीं था एकता नहीं थी इसलिए वो हमारे उपर राज कर गए और जिस दिन हम संगठित होकर खड़े हो गए तो अंग्रेजों को यहां से भाग जाना ही पड़ा एक अच्छी घटना भी मुझे आपको सुनानी है कि अंग्रेजों के खिलाफ जब हमारे राजा एक दूसरे के अलग-अलग थे तो अंग्रेजों के खिलाफ संगठन भी बना इस देश में और वो संगठन बनाने का काम 1857 में हुआ नाना साब पेश्वा की अगवाई में नाना साब पेश्वा एक बड़ी रियासत के मालिक थे और वो रियासत थी पूना की जिसको हम मराटी में पुणे कहते हैं पुणे की रियासत पेश्वाउं की रियासत थी और नाना साब पेश्वा के पिता उसके मालिक थे अंग्रेजों ने उनके साथ चाला की और गद्दारी की थी और उनको उनकी रियासत से बेदखल कर दिया था और नाना साथ पेशवा को अंग्रेजों के कारण पूना छोड़ कर बिठूर नाम के एक छोटे से इस्थान में रहना पड़ा था बितूर कानपुर کے पास एक छोटा सा गाउ है नानसाब पेश्वा वहां के रहने लगे थे राद दिन उनके दिल में एक ही कसक थी कि मेरा राज्य अंगरेजों ने चीन लिया है ऐसे ही भारत के सबी राज्यों को अंगरेजों ने चीन लिया है तो नाना साब पेश्वा ने सब राज्यों को संगठित करना शुरू किया और एक राज्य से दूसरा, दूसरे से तीसरा, तीसरे से चौथा हर राजा के पास जाकर संगठन बनाना शुरू किया दीरे दीरे संगठन बहुत बड़ा होने लगा और उस संगठन की तरफ से ये तैह हो गया कि एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ लड़ेंगे और अंग्रेजों को मार के भगा देंगे इस देश में से क्योंकि उनकी ताकत बड़ी नहीं है अगर हम संगठित हो जाएं तो ये नाना साथ पेश्वा को समझ में आ गया उन्होंने संगठन खड़ा कर लिया ताकत इकठी हो गई अब उस संगठन की तरफ से एक एलान किया गया वो ये कि एक साथ पूरे भारत की 565 रियासतों में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत होगी और वो बगावत का दिन तै किया गया वो था 31 मई 1857 और नाना साथ पेश्वा ये संगठन बनाने का काम कर रहे थे 1853 से तो 1853 से 1857 चार साल में देश में एक बड़ा संगठन उन्होंने खड़ा कर दिया और उस संगठन की तरफ से गोशना हुई कि 31 मई 1857 को पूरे देश में एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध होगा और अंग्रेजों को मार काट के हिंदुस्तान से खतम कर दिया जाएगा और आपको मैंने बताया कि ये बहुत संभव था क्योंकि अंग्रेजों की संख्या बहुत कम थी मात्र बावन हजा तो ये संभव था और ये हो जाता लेकिन वहाँ पर एक छोटी सी फिर भूल हो गई और वो भूल क्या हुई हमारे देश में एक बहुत क्रांतिकारी तेजस्वी उत्साही क्रांतिवीर नौजवान थे उनका नाम था मंगल पांडे वो अंग्रेजों की सेना में नौकरी करते थे बहरकपुर नाम के इस्थान पर उनकी पोस्टिंग थी तो उनको एक दिन किसी ने ये बता दिया कि सेना में जो कार्तूस इस्तेमाल किये जाते हैं उन कार्तूसों को चलाने के लिए मूँ से खोलना पड़ता है और उसमें गाई की चर्वी लगी होती ये मंगल पांडे को किसी ने बताया मंगल पांडे को विश्वास नहीं हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं मेरी आँखों से देखना चाहता हूँ तो जिस व्यक्ति ने उनको ये जानकारी दी उसने ले जाकर दिखा दिया कि चर्वी वाले कार्तूस कैसे तयार होते हैं तो मंगल पांडे का गुस्सा आस्मान फड़ गया वो ज़्यादा कटर भारतिय थे गाई के प्रेमी थे गोरक्षा के मानने वाले थे उनके परिवार के लोग भी गोरक्षा को मानने वाले थे उनको जब पता चला कि गाई की चर TV के कार्थूस बनते है इसका माने गाई का कतल किया जाता है फिर उसकी चर TV से कार्थूस बनाए जाते है और वो हमको मूँसे खोलने पड़ते हैं तो हमारा तो धर्म रष्ट हो रहा है। तो उन्होंने तै कर लिया कि इन अंग्रेजों को सबक सिखाना है। तो वो भी नाना साथ पेश्वा के संगठन में शामिल हुए। और नाना साथ पेश्वा ने तारीक तै की थी कि 31 माई को एक साथ पूरे देश में विद्रो होगा। लेकिन मंगल पांडे ने वो 31 माई का इंतजार नहीं किया। उन्होंने 29 मार्च 1857 को ही बगावत शुरू कर दी। अकेले तै हुआ था कि पूरे देश में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत होगी 31 माई को। उससे काफी पहले 29 मार्च को ही उन्होंने बगावत कर दी। और उन्होंने क्या किया एक अंग्रेज अदिकारी था उसका नाम था मेजर हूसन। उसको गोली मार दी मंगल पांडे ने बेरकपुर में। और भरी सभा में गोली मारी। सेना की परेड होने के लिए सैनिक मैदान में खड़े थे। मेजर हूसन कुछ आदेश दे रहा था। मंगल पांडे ने मेजर हूसन को एक सवाल पूछा कि क्या हमको जो कार्तूस दिये जाते हैं उसमें गाई की चर्बी मिली होती है। मेजर हूसन ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर मंगल पांडे ने पूछा क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं हमको जो कार्तूस दिये जाते हैं उसमें गाई की चर्बी मिली होती है। मेजर हूसन ने नहां कहा नहां कहा। बस इसी पे गुस्सा आगया मंगल पांडे को। तो मंगल पांडे के पास अपनी बंदूग थी गोली उन्होंने मेजर हूसन को मार दी। जैसे मेजर हूसन मरा और गिरा तो उसके नस्दीक में एक अंग्रेज अधिकारी खड़ा था। उसका नाम था करनल वाग वो जपटा मार के मंगल पांडे को पकड़ने के लिए आगे बढ़ा मंगल पांडे ने दूसरी गोली उसको मार दी। और वाग भी वही डेर हो गया। उसके बाद एक तीसरा अंग्रेज अधिकारी आगे बढ़ा और मंगल पांडे ने बंदूक के आगे का वो होता ना छुरा लगा हुआ वो उसके पेट में गुसेड दिया और वो भी धराशाई हो गया। तीन अंग्रेज अधिकारी वहां मर गए तडप तडप कर उसके बाद मंगल पांडे चिल लाया और उनके जो सयोगी सैनिक थे और कहा कि मैं अकेला अगर तीन अंग्रेजों को मार सकता हूँ तो तुम सब मिलकर कितने अंग्रेजों को मार सकते हो उठो आगे बढ़ो क्रा कि अगर एकतीस माई का संकल्प लिया हुआ है और आप अभी हमसे कह रहे हो करांती करने को सारे देश में एकतीस माई को करांती होगी और आप क्याते हो आज ही करो तो वह धरम संकट में थे कि नाना साथ पेशवा के संगठन से चुंकि जुड़ चुके हैं तो संगठन का आदेश माने या मंगल पांडे का आदेश माने इसी उधेर बुन में वो कुछ नहीं कर पाए किंग करतब वे भिमूर हो गए और उतनी देर में अंग्रेजों की फौज आ गई और अंग्रेजों की फौज ने मंगल पांडे को पकड़ लिया और मंगल पांडे ने कोशिश की कि वो अपने को गोली मार के खतम करें लेकिन वो गोली उनके शरीर को छूती हुई निकल गई वो जीवित रह गई अंग्रेजों ने फिर उनके खिलाफ मुकदमा चलाया कोट मार्शल हुआ और 8 अपरेल 1857 को मंगल पांडे को फांसी पे चड़ा दिया अंग्रेजों ने और 8 अपरेल 1857 को जब मंगल पांडे को फांसी हो गई तो सारे देश में ये खबर आग की तरह से फैल गई मंगल पांडे की सेना के जो सैनिक थे उनके सही होगी उन्होंने छोटे-छोटे समूह बना लिये और वो समूह के रूप में गाउं-गाउं घूमना शुरू कर दिया और 31 मई को जो करांती होने वाली है उस करांती की तैयारी में वो सब लग गए लेकिन फिर एक छोटी सी भूल हो गई कि जो सैनिक गाउं-गाउं घूमकर करांती की तैयारी में लगे हुए थे वो सब को बता रहे थे 31 मई को करना है 31 मई को करना है लेकिन यहां मेरट हमारे नजदीक में है यहां मेरट में कुछ आती उत्साही नौजवानों ने कहा 31 मई तक कौन इंतजार करेगा अभी करना तो मेरट में 10 मई को करनती शुरू हो गई और मेरट में जो भारती सैनिक थे अंग्रेजों की सेना में उन्होंने बगावत करके अंग्रेजों के घर जला दिये और जो अंग्रेज थे उनको मार डाला और फिर वो सैनिक मेरट से दिल्ली चले गए और दिल्ली जाकर उन्होंने ये कहना शुरू किया 31 माई तक कौन इंतजार करेगा अब ही करो तो दिल्ली के सैनिक भी उनकी हामे हाम मिलाके 12 माई को दिल्ली में करांती हो गई फिर 13 माई को दिल्ली के पडोस में हो गई और ऐसे करके वो 31 माई सबको भूल गई और उसके पहले ही सारा खेल शुरू हो गया अब इसमें गड़बर क्या हुई कि उस जमाने में कम्मिनिकेशन तो था नहीं टेलिफोन का कमिनिकेशन तो था नहीं टेलीग्राम का कमिनिकेशन था नहीं रेडियो का उस जमानी में सूचनाओं को पहुँचाने के लिए एक-एक व्यक्ती गाउं गाउं जाता था तो पहले सूचना पूरे देश में गई थी 31 माई की अब बाद में ये मेरट में और दिली में जब करांटी हो गई तो कौन ये सूचना पहुचाए जाकर गाउं गाउं कि सब कुछ 14 माई को ही करना या 15 माई को करना है तो कुछ जगे हुआ और कुछ जगे वो 31 माई का इंतजार हुआ अंग्रेजों को इस बीच में समय मिल गया और उस पूरी करांटी को एक तरफ जो सफल होने वाली थी तीन महिने में ही अंग्रेजों ने उसको दबा दिया और अंग्रेजों ने अपनी बहुत सारी सेना मंगाली बाहर से फिर से उनकी सेना आ गई और इस करांथी को पूरा दबा दिया और जब ये करांथी दबी तो जिस बिठूर में नाना साथ पेश्वा ने संकल्प लिया था देश को आज़ाद कराने का उस बिठूर के 24,000 लोगों को अंग्रेजों ने गर्दन से काट दिया बिठूर में तीन महीने के छोटे बच्चे से लेकर 90 साल के बुजर्ग तक किसी को अंग्रेजों ने जिंदा नहीं छोड़ा सब को गर्दन से काटा और दीरे दीरे सारे करांथी वीरों के घर परिवारों को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया और दुर्भा के उस समय ये भी हुआ कि भारत के कुछ राजाओं ने अंग्रेजों की मदद कर दी उसमें और अपनी सेना अंग्रेजों को दे दी ऐसे भारत के 20 राजा हुए उस समय जिनों ने अंग्रेजों को मदद करके सेना दे दी और उसी में फिर अंग्रेज जीत गए और भारत 1857 में ही आज़ाद हो जाता उसके बाद फिर हमको लगबग 90 साल इंतजार करना पड़ा और 1947 में जाकर आज़ाद हुआ एक बार मौका आया हम 1757 में आज़ाद हो जाते जो रॉबर्ट कलाइब को पत्थरों से मार दिया होता दूसरा मौका आया उसके भी पहले 1688 में जब औरंग जेब ने अंग्रेजों को पराजित किया हम तब भी आज़ाद हो जाते तीसरा मौका आया जब 1805 में जस्वंत राए होलकर महराजा रंजीत सिंग और दौलत राव सिंदिया की सेनाएं मिल जाती और अंग्रेजों को पराजित करते तो हम 1805 में आज़ाद हो जाते लेकिन ये तीनों मौके हमें गवाने पड़े फिर 1857 में ये शुरू हुआ उसमें भी हमारी जल्दवाजी में अति उत्साह में हम नहीं कर पाए और फिर अंत में जाकर 1947 में ही आज़ाद हो पाए तो इस पूरी कहानी से एक ही बात पता चलती है कि संगठन का निर्देश और संगठन का आदेश अगर हम पालन ना करें तो भारत की आज़ादी 90 साल पीछे चली जाती है 90 साल सुतंतरता के लिए संगर्श करना पड़ता है और लाखों शहीदों की कुर्बानी देनी पड़ती है इसलिए मैं आपसे विनमरता पूरवक यही कह रहा हूं कि हम भारत स्वाविमान के लोग आगे बढ़ रहे हैं हमारा संगठन बढ़ रहा है तो आप ध्यान रखना कि संगठन का आदेश और संगठन का निर्देश बहुत महतुपूर होता है अगर आपने उसको ध्यान नहीं दिया तो आने वाले समय में हमारे सामने भी यही हो सकता है जो नाना साहब पेशवा के सामने हुआ था या बाकी करांतिवीरों के सामने हुआ था इसलिए हमारे संगठन से जो आदेश आएगा जो निर्देश आएगा उसी का पालन पूरी ताकत के साथ हम करेंगे उसमें अपना उत्साह और अपना अती उत्साहह नहीं जोडेंगे नहीं तो फिर गड़बड हो जाएगी आने वाले समय में हमें भी कोई बड़े आंदोलन करने पढ़ेंगे तो एक तारीक तय होगी एक दिन तय होगा और उसी तारीक और उसी दिन को सारे देश में एक साथ हमें वो काम करना है ये बात हमें हमेशा के लिए ध्यान रखनी है और ये बात अगर आपके ध्यान में आती है तो मैं मानता हूँ कि मेरे आज के इस व्याख्यान की सार्थकता होगी क्योंकि इतिहास की ये बातें सिर्फ इसलिए बताई जाती है कि हम इनसे सबक सीखें और भविश्य में वो गलतियां ना करें जो हमारे पुर्खों से हो गई मैं इश्वर से प्रार्थना करूंगा परंपिता परमात्मा से प्रार्थना करूंगा कि हर भारत स्वाविमानी भाई बहन को इतनी शक्ति और इतनी बुद्धी दे और इतनी तेजस्विता दे और इन सबसे ज़्यादा विवेक इतना दे कि वो संगठन के निर्देश और आदेश की अवेहलना ना करें उसी आदेश और निर्देश पर अपने जीवन की पूरी ताकत लगा कर काम करने की तैयारी करें इस भावना के साथ आप सभी का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद